Hello everyone, welcome to study IQ. Study IQ के इस वीडियो में मैं आपको असम के करंट अफेयर पढ़ाऊंगा 2022 के कंप्लीट, यानी 1 जनवरी से लेकर और 31 जुलाई तक। इनफैक्ट मैंने अगस्त के भी शुरू के 15 दिन के करंट अफेयर कवर कर लिए हैं, तो टोटल इसमें एक तरह से 1 जनवरी 2022 से 15 अगस्त 2022 तक के डिटेल्ड करंट अफेयर हम असम के पढ़ेंगे। ये असम में आने वाले जितने भी एग्जाम हैं, जैसे असम पीएससी, एपीएससी जिन भी एग्जाम को कंडक्ट करती है, असम में जो एसआई का एग्जाम है, असम टीईटी, असम एसएससी, सब में आपकी काफ़ी हेल्प करेंगे। तो असम के जितने भी वीडियो मैंने आज तक बनाए हैं सब में बहुत ज़्यादा व्यूज़ हैं, आपने बहुत प्यार दिया है मेरे वीडियोस को, इसीलिए असम मेरी प्रायोरिटी रहती है और मैं हमेशा असम के बहुत सारे वीडियोस लेकर आता हूँ। और मैं आपको यहाँ पर ये बता दूँ, ये वीडियो सबके लिए एकदम फ्री है, तो आपके जो असम के दोस्त हैं उनके साथ इसको शेयर करना मत भूलना। अगर आप मुझसे डेली करंट अफेयर पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं studyiq का, वहाँ पर एक छोटा सा शुल्क देकर आप डेली करंट अफेयर मुझसे पढ़ सकते हैं। इसका जो ईयरली प्राइस है वो है वन थाउजेंड रुपीज़ और इसमें आपको करंट अफेयर हर एग्जाम के लिए मिलते हैं। इंडिया के जितने भी एग्जाम हैं उन सब के लिए मैं करंट अफेयर पढ़ाता हूँ। स्टेट पीसीएस हो गया, SSC, railways, banking exam, defence exam, agriculture के जो एग्जाम है, तो ये करंट अफेयर का जो कोर्स है वो आपकी हेल्प करेगा। और इसका जो लिंक है अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डलवा दिया है। लगभग डेढ़ लाख स्टूडेंट्स मेरे इस कोर्स के पेड सब्सक्राइबर्स हैं। आइए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैं एमसीक्यूज को स्टार्ट करूं, हम बात करते हैं one district one product Assam की। असम के सभी डिस्ट्रिक्ट्स में कोई ना कोई एक प्रोडक्ट ऐसा है जो बहुत ज़्यादा खास है। सो, असम के सभी डिस्ट्रिक्ट्स का एक प्रोडक्ट ऐसा होगा जिसकी सरकार मार्केटिंग करेगी। ये कंसेप्ट होता है वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट। सबसे पहले इस कंसेप्ट को उत्तर प्रदेश लेकर आया था और इसका फायदा बहुत होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आपसे बोलता हूं कि डिब्रूगढ़ का क्या मशहूर है असम में, तो डिब्रूगढ़ का मस्टर्ड प्रोडक्ट्स जो है वो मशहूर हैं, यानी कि जो सरसों के जो बने हुए प्रोडक्ट्स होते हैं वो काफ़ी फेमस हैं। इसी तरह से जब आप मार्केटिंग करते हैं तो काफ़ी आसान हो जाता है पब्लिक तक ये मैसेज पहुंचाना और उससे फिर एक्सपोर्ट्स भी बढ़ते हैं और प्रोडक्ट जो है वो काफ़ी प्रीमियम भी हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, एक बार ये मशहूर हो गया कि डिब्रूगढ़ के मस्टर्ड प्रोडक्ट्स बहुत मशहूर हैं, तो फिर इनके लिए आप ज़्यादा प्राइस चार्ज कर सकते हैं, तो इससे किसानों की इनकम भी बढ़ती है। मार्केटिंग का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि आपका जो नॉर्मल प्रोडक्ट है वो एक ब्रांड बन जाता है और जब वो ब्रांड बन जाता है तो आप उसे एक थोड़े से ज़्यादा प्राइस पर सेल कर सकते हैं। तो मैं आपको बताता हूं कि असम में जो डिफरेंट प्लेसेस हैं उनके कौन से वन प्रोडक्ट हैं जो सरकार कहती है असम की कि वो उनसे एसोसिएटेड हैं। एक ज़िला एक उत्पाद, यानी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट।
बक्सा, बक्सा का प्रोडक्ट होगा हनी, शहद। बारपेटा का होगा milk products. Biswanath Chariali potato, Bongaigaon turmeric, Cachar district pineapple, Charaideo का राइस और राइस प्रोडक्ट्स, चिरांग लेमन, फिर दरांग, धेमाजी और डिब्रूगढ़, इन तीनों के होंगे मस्टर्ड प्रोडक्ट्स। धुबरी, धुबरी का होगा चिली, दीमा हसाओ का जिंजर, गोलपारा का बनाना, गोलाघाट का ब्लैक राइस, हैलाकंडी का areca nut. Is that clear? और वैसे दीमा हसाओ का एक वाइन भी होता है, राइट? दीमा हसाओ का जो फेमस वाइन होता है वो उसे जीआई टैग भी मिला था, राइट? क्या नाम है उस वाइन का, क्या आप बता सकते हैं कि जो दीमा हसाओ का वाइन होता है तो उसे हम जुडीमा राइस वाइन बोलते हैं। एक्चुअली ये राइस से वाइन बनता है तो वो भी दीमा हसाओ में होता है। इसको जो दिमासा पीपल हैं वो बनाते हैं इस वाइन को और ये काफ़ी ज़्यादा फेमस है। फिर होजई, होजई का शुगर केन प्रोडक्ट जैसे वाइन और जैगरी मशहूर हैं। जोरहाट का चिली, कामरूप का बनाना, कामरूप रूरल और कार्ब-, कामरूप जो अर्बन है तो कामरूप रूरल का बनाना और बाकी का फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स। उसके बाद कार्बी आंगलोंग, कार्बी आंगलोंग जिंजर, करीमगंज का एरिका नट या बीटल नट, कोकराझार का मशरूम, लखीमपुर का पिगरी यानी स्मोक्ड मीट, पॉर्क जिसे हम बोलते हैं, माजुली, माजुली का मस्टर्ड ऑयल या सीड, मोरीगांव का ग्राउंडनट प्रोडक्ट, ग्राउंडनट मतलब मूंगफली, पीनट भी बोल सकते हो। नागांव, नागांव जो नागांव हिमा दास नागांव से ही हैं, ढींग एक्सप्रेस बोलते हैं उन्हें हम। अ, हिमा दास बहुत अच्छी रनर है, एथलीट हैं। तो fruits and vegetables, pickles specially pickle enterprises, Nalbari, Nalbari का चावल, शिवसागर का चावल, Sonitpur jackfruit, South Salmara cashew nut, Tinsukia का सिट्रस प्रोडक्ट्स, उदुल, उदलगिरी पोटैटो और वेस्ट कार्बी आंगलोंग का जिंजर। तो ये इंपॉर्टेंट है कि आप ये सारे डिस्ट्रिक्ट्स के प्रोडक्ट्स याद रखें, एटलीस्ट जितने ज़्यादा हो सकते हैं आप याद रखिए, क्योंकि एग्जाम में एक तो ज़रूर पूछेंगे। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट जब यूपी ने अप्लाई किया था तो यूपी के जो लोकल एग्जाम थे उनमें बहुत क्वेश्चन आए थे, फिर मध्य प्रदेश ने अप्लाई किया और अब तो ऑलमोस्ट हर इंडिया का राज्य वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट को पॉपुलराइज कर रहा है। क्लियर? तो ये असम का है वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट। आइए अब एमसीक्यू स्टार्ट करते हैं। उस प्रोजेक्ट का क्या नाम है जो काचर डिस्ट्रिक्ट में वहां के सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट ने चलाया और इसे स्कॉच अवार्ड मिला है अपने सोशियो इकोनॉमिक अप्रोच के लिए टू इरेडिकेट मेल न्यूट्रिशन। इसमें वो बच्चे जो छः महीने से लेकर पाँच साल तक की उम्र है जिनकी, right, which are between the age of six month to five year, उनका मेल न्यूट्रिशन काफ़ी कम हुआ है इस प्रोजेक्ट से। तो इस प्रोजेक्ट का नाम है परवरिश। प्रोजेक्ट परवरिश जो है ये डेप्यूटी कमिश्नर जो काचर के हैं कीर्ति जल्ली, उन्होंने स्टार्ट किया था और काफ़ी फेमस ये रहा है। This initiative has been very very popular और इससे वहाँ पे मेल न्यूट्रिशन काचर में काफ़ी कम हुआ है। अभी अभी नॉर्थ ईस्ट इंडिया की पहली जन शताब्दी एक्सप्रेस ट्रेन चली। जन शताब्दी जो होती है ये थोड़ी सस्ती होती है कंपेयर टू शताब्दी एक्सप्रेस। तो पहली direct Jan Shatabdi express train north east की चली अगारतला से जिरीबाम वाया असम। तो ये जब अगारतला से जिरीबाम गई तो असम होते हुए गई। आपको बताना है जिरीबाम कहाँ पर है। जिरीबाम जो प्लेस है याद रखिए ये मणिपुर में है, तो आंसर है मणिपुर। यानी कि इसने त्रिपुरा को, क्योंकि अगारतला त्रिपुरा का कैपिटल है, तो त्रिपुरा को इसने कनेक्ट किया मणिपुर से वाया असम। तो क्या रूट लिया इस ट्रेन ने? ये जो ट्रेन है असम के काफ़ी सारे डिस्ट्रिक्ट से होते हुए गई और जैसे फॉर एग्जांपल जिरीबाम से जब ये चली तो इसने काफ़ी सारे टाउन्स को कनेक्ट किया, सिलचार, बदरपुर, न्यू करीमगंज, धर्मनगर, अंबासा एटसेट्रा। और इससे जो त्रिपुरा और मणिपुर के बीच का जो टाइम है, पहले 12 घंटे लगते थे लेकिन अब सिर्फ 6 घंटे लगेंगे। आप सिर्फ 6 घंटे में अब अगारतला से जिरीबाम पहुंच सकते हैं। अभी कोई डायरेक्ट ट्रेन नहीं थी मणिपुर और त्रिपुरा के बीच में, तो ये पहली है जो डायरेक्ट है। और ये सबसे इंपॉर्टेंट जगह जो असम की कनेक्ट करेगी वो है सिलचर, बिकॉज सिलचर जो है काचर डिस्ट्रिक्ट में आता है and it is a very important town of Assam. कौन सा प्रोजेक्ट है जो नेशनल हेल्थ मिशन असम ने लॉन्च किया in collaboration with Piramal Swasthya and Cisco to demonstrate the integration of digital health technology to strengthen public health care delivery in Assam? Assam में एक प्रोजेक्ट चलाया गया जिसका नाम था प्रोजेक्ट निराम्य। और ये जो प्रोजेक्ट है निराम्य, ये पिरामल स्वास्थ्य और सिस्को ने असम सरकार के नेशनल हेल्थ मिशन के साथ मिलकर चलाया, जिससे असम में हम टेक्नोलॉजी का यूज कर सकें। हम टेक्नोलॉजी का यूज किस चीज के लिए? हेल्थ केयर को और ज्यादा मजबूत करने के लिए। Is that clear? और जो पिरामल कंपनी है, पिरामल स्वास्थ्य, इसका एक प्लेटफॉर्म है जिसको बोलते हैं अमृत। अमृत की फुल फॉर्म है accessible medical records via integrated technology. तो इससे डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो काफ़ी मजबूत होगा, पेशेंट के जो रिकॉर्ड्स हैं, हेल्थ रिकॉर्ड वगैरह, वो आसानी से अवेलेबल हो पाएंगे। और असम में ये प्रोजेक्ट 3 डिस्ट्रिक्ट में चलाया गया, एक तो बारपेटा, एक दर्रांग और एक बक्सा। 3 जगह पे चलाया गया, बाकी बाद में ये बाकी जगह पे भी चलाया जाएगा। इस प्रोजेक्ट का जो पायलट हुआ था वो बारपेटा, दरांग और बक्सा में हुआ था। तो निराम्य प्रोजेक्ट कैसे हेल्प करेगा? निराम्य प्रोजेक्ट जो है पिरामल स्वास्थ्य का अमृत प्लेटफॉर्म यूज करेगा और हेल्थ रिकॉर्ड्स वगैरह को बहुत इजीली एक्सेसिबल बनाएगा बारपेटा, दरांग और बक्सा में। अभी अभी 9th एडिशन हुआ नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल का, ये असम में हुआ था। असम में कहाँ पर हुआ था? तो असम में जो ये है गुवाहाटी में हुआ था, तो आंसर है गुवाहाटी। और हमारा एक एक डिपार्टमेंट है जिसको बोलते हैं, मिनिस्ट्री है इनफैक्ट पूरी अलग, जिसको बोलते हैं ministry of development of north eastern region. और इसके मिनिस्टर कौन है अभी? इसके मिनिस्टर हैं जी किशन रेड्डी। और जी किशन रेड्डी जो हैं वो हमारे कल्चर मिनिस्टर भी हैं और वो हमारे टूरिज्म मिनिस्टर भी हैं। इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी भी याद रखिए, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी सिकंदराबाद है। असम की सरकार ने डिसाइड करा है कि जो ओरांग नेशनल पार्क है इसका साइज इंक्रीज किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे घड़ियाल कंजर्वेशन होगा। इंडिया में तीन तरह के क्रोकोडाइल होते हैं। एक जिसको हम बोलते हैं सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल, यानी एस्टुराइन क्रोकोडाइल भी इसे बोलते हैं। ये सबसे बड़ा होता है साइज में। ये आपको मेनली भीतरकनिका नेशनल पार्क में मिलेगा, जो जो डेल्टा वाले एरिया होते हैं वहां पर भी मिलता है ये। एक होता है जिसे हम बोलते हैं मगर, और एक होता है घड़ियाल। तो घड़ियाल क्रोकोडाइल सबसे अलग दिखता है क्योंकि घड़ियाल के आगे ये स्नाउट होता है छोटा सा, इससे ये अलग से पहचाना जाता है। तो ओरांग नेशनल पार्क में घड़ियाल कंजर्वेशन पे जोर दिया जाएगा, इसके लिए ओरांग नेशनल पार्क का जो साइज है वो बढ़ाया जाएगा। ओरांग नेशनल पार्क का जो साइज है 200.32 स्क्वायर किलोमीटर से इंक्रीज किया जाएगा। तो आपको बताना है ओरांग नेशनल पार्क को एक टाइगर रिजर्व डिक्लेयर किया गया था कब? तो याद रखिए ये टाइगर रिजर्व बना था 2016 में, 2016 में। और मैं आपको बता दूं कि अभी इंडिया में 53 टाइगर रिजर्व्स हैं। पहले 50 थे, लेकिन तीन टाइगर रिजर्व नए बने हैं। और ये तीन कौन से हैं? तो ये तीन टाइगर रिजर्व जो जो बने हैं इंडिया में नए, फिफ्टी फर्स्ट टाइगर रिजर्व है मेघमलई श्रीविल्लिपुत्तूर, जो तमिलनाडु में है, मेघमलई श्रीविल्लिपुत्तूर। फिफ्टी सेकेंड जो बना है वो राजस्थान में बना है, राइट, राजस्थान में, और इसको बोलते हैं रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व। और जो फिफ्टी थर्ड बना है वो है Guru Ghasidas tiger reserve. Guru Ghasidas tiger reserve कहाँ पे बना है? गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व ये छत्तीसगढ़ में बना है। Is that clear? तो 53 टाइगर रिजर्व है और पूरी दुनिया में जितने भी टाइगर होते हैं 70% इंडिया में पाए जाते हैं। हमारी एक अथॉरिटी भी होती है टाइगर को बचाने के लिए, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, जिनका ट्वेंटियथ मीटिंग हुआ था अभी अभी अरुणाचल प्रदेश में, पक्के टाइगर रिजर्व में। ये बहुत बड़ी बात है। एनटीसीए के 19 मीटिंग हो चुके हैं और वो 19 मीटिंग दिल्ली में हुए थे, लेकिन पहली बार इनका मीटिंग दिल्ली के बाहर हुआ था और वो अरुणाचल प्रदेश के पक्के टाइगर रिजर्व में हुआ था, राइट। तो ओरांग जो है फेमस क्यों है? ओरांग एक राइनो हैबिटेट है, ये राइनो के लिए फेमस है मेनली, लेकिन टाइगर भी यहाँ पे मिलते हैं। और असम में और भी नेशनल पार्क हैं। असम में टोटल कितने नेशनल पार्क हैं? सेवन, राइट। काजीरंगा, मानास, नामेरी, रायमोना, दिब्रू साइखोवा, देहिंग पटकई और ओरांग। तो ये सेवन नेशनल पार्क्स हैं। इनमें से चार टाइगर रिजर्व हैं। चार टाइगर रिजर्व कौन से हैं? काजीरंगा, मानास, नामेरी और ओरांग, ये चार टाइगर रिजर्व हैं।
और ओरांग नेशनल पार्क है कहां पर? ओरांग नेशनल पार्क जो है ये ब्रह्मपुत्रा नदी के किनारे है और ये दो डिस्ट्रिक्ट्स में फैला हुआ है, एक तो दर्रांग और एक सोनितपुर। तो ये दो डिस्ट्रिक्ट्स में असम के फैला हुआ है, ध्यान रखिए। अगर मैं आपसे पूछूं कि असम का कौन सा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जिसे मिनी काजीरंगा बोलते हैं, तो क्या आप बता सकते हैं? तो याद रखिए पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को मिनी काजीरंगा बोलते हैं, अगेन क्योंकि यहाँ पर वन हॉर्न राइनो काफी ज्यादा होता है। तो थोड़ा सा कोशिश करिए जब भी आप कुछ पढ़ें तो थोड़ा सा डीप में पढ़ें, थोड़ा सा डेप्थ जो है आपकी होनी चाहिए, तभी आप एग्जाम में कॉन्फिडेंस आपको आएगा। अभी अभी असम वैभव, ये असम सरकार का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, ये किसे मिला? और असम वैभव जब मिलता है तो पाँच लाख रुपए का कैश प्राइज भी मिलता है, मेडल भी मिलता है और कैश भी मिलता है, एक पत्र भी मिलता है, साइटेशन भी मिलता है। ये मिला है रतन टाटा को। रतन टाटा बहुत इंपॉर्टेंट एक पर्सन है, इंडिया के one of the best industrialist रहे हैं। अभी टाटा ग्रुप के चेयरमैन ये नहीं हैं क्योंकि अभी काफ़ी बूढ़े हो गए हैं, इनकी एज 84 है। अभी टाटा ग्रुप के चेयरमैन कौन है? एन चंद्रशेखरन। ये क्वेश्चन भी आता है एग्जाम में, एन चंद्रशेखरन। तो टाटा, रतन टाटा ने क्या किया है जिसके लिए इन्हें असम वैभव मिला है? इन्होंने कैंसर हॉस्पिटल्स बनवाए हैं असम में, राइट। उसके लिए इन्होंने काफ़ी डोनेट किया है और इसके लिए इन्हें ये अवार्ड मिला है। असम की सरकार के दो अवार्ड और हैं, एक है असम सौरव, ये सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है असम का, और एक है असम गौरव। असम गौरव जो है ये थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है असम का। Is that clear? तो रतन टाटा को ये असम वैभव मिला है। और अवार्ड, कैश अवार्ड कितना मिलता है? असम वैभव में मिलता है पांच लाख, असम सौरव इसमें मिलता है चार लाख और असम गौरव में मिलता है तीन लाख। असम और नागालैंड के बीच जो बॉर्डर डिस्प्यूट है वो दोनों ने डिसाइड किया है कि वो आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट करेंगे। नागालैंड और असम का 500 किलोमीटर का बॉर्डर है ऑलमोस्ट, और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो डिस्प्यूट है, कुछ एरियाज हैं जिनको लेकर डिस्प्यूट है। तो अब डिसाइड करा है असम और नागालैंड ने कि वो इसको खुद ही सेटल करेंगे। आपको एक चीज़ और बता दूं, एक नामसई डिक्लेरेशन भी साइन हुआ है, लेकिन नामसई डिक्लेरेशन साइन हुआ है असम और अरुणाचल प्रदेश के बीच में। एक्चुअली अरुणाचल प्रदेश में एक जगह आती है नामसई, तो हेमंता बिस्वा शर्मा और असम के जो चीफ मिनिस्टर है और और अरुणाचल प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं पेमा खंडू, वो मिले थे अभी अभी और उन्होंने नामसई डिक्लेरेशन जो है उसे साइन किया है। इसके बारे में मैं और बताऊंगा आने आगे क्वेश्चन है इसके ऊपर।
चलिए आगे बढ़ते हैं। कौन सा प्रोजेक्ट है जो असम की सरकार ने लॉन्च किया है जिसमें जो चार से पांच लाख पेंडिंग फाइल्स हैं वहां के सचिवालय में असम के, उनको तुरंत डिस्पोज ऑफ किया जाएगा फटाफट। तो इस प्रोजेक्ट का नाम है, क्या नाम है इस प्रोजेक्ट का? सद्भावना। प्रोजेक्ट सद्भावना इसका नाम है। चार से पांच लाख जो पेंडिंग फाइल्स हैं उनको फटाफट क्विक सोल्यूशन उनका होगा। और इसमें वो फाइलें हैं जो दस मई दो हज़ार इक्कीस से पहले पहले की हैं, उनको फटाफट डिस्पोज किया जाएगा क्योंकि वो पुरानी हो गई हैं। असम की जो सरकार है उन्होंने एक चार साल का मेंटरशिप प्रोग्राम स्टार्ट किया है जिसका नाम है प्रोजेक्ट आरोहन, जिसमें स्टूडेंट्स को गाइड किया जाएगा और उनका स्किल डेवलपमेंट भी किया जाएगा। इसके लिए इस प्रोजेक्ट आरोहन के लिए उन्होंने कौन सी कंपनी के साथ पार्टनरशिप करी है? आरोहन प्रोजेक्ट के लिए इन्होंने टाटा स्ट्राइव के साथ पार्टनरशिप करी है। टाटा स्ट्राइव, टाटा स्ट्राइव एक स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम है, टाटा ट्रस्ट चलाता है जिसे। So Tata Strive is an initiative of Tata Trust. Is that clear? आगे बढ़ते हैं। काकोजियाना रिजर्व फॉरेस्ट, ये असम के बोनगई गांव डिस्ट्रिक्ट में आता है, राइट। तो काकोजियाना रिजर्व फॉरेस्ट को एक स्पेशल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाया गया है अभी अभी, कौन से एनिमल को कंजर्व करने के लिए, और इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का नाम रखा है Kakojiana Bamuni hill wildlife sanctuary. तो असम में ये नई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनी है। तो ये कौन से एनिमल को बचाने के लिए, तो ये एनिमल है golden langur, right. Golden langur, golden langur का साइंटिफिक नेम क्या है? इसको बोलते हैं Trachypithecus gui, G double E I, Trachypithecus gui. तो ये इसका नेम है golden langur, right. Golden langur काफी ज्यादा खतरे में है। गोल्डन लंगूर जो एनिमल है ये एक प्राइमेट है, और अगर आपसे पूछें इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है तो वो है एंडेंजर्ड। आईयूसीएन एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका हेडक्वार्टर ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है, और इस इन्होंने गोल्डन लंगूर को एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा है, राइट। आपने सुना होगा आईयूसीएन अपनी रेड डेटा लिस्ट होती है, रेड लिस्ट में एंडेंजर्ड, क्रिटिकली एंडेंजर्ड, वल्नरेबल, इस तरह कई सारी लिस्ट उसमें रखता है depending on the severity of the threat. तो आईयूसीएन ने इसको एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा है। अब एक बड़ा अच्छा सवाल यह है कि काकोजियाना बामुनी जो सेंचुरी है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो नई बनी है गोल्डन लंगूर के लिए, क्या ये पहली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है असम की जो गोल्डन लंगूर को बचाने के लिए बनी है? नहीं, ये दूसरी है। तो पहली कौन सी थी? चक्रशिला। असम में एक चक्रशिला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी बनी थी गोल्डन लंगूर को बचाने के लिए, राइट। तो असम में अब दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं गोल्डन लंगूर को बचाने के लिए।
और आपको बता दूं, काकोजियाना में बहुत ज़्यादा गोल्डन लंगूर एनिमल हैं। और एक चीज़ और बता देता हूं आपको, असम में एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और बनी है नई, जिसका नाम है बराक भुवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। इसके बारे में भी मैं आने वाले समय में बात करूंगा, आने वाले इसी वीडियो में आने वाले क्वेश्चन में बात करूंगा। Barak Bhuban wildlife sanctuary Barak valley में बनी है। आगे बढ़ते हैं। फेमस फ्रीडम फाइटर और गांधीयन सोशल वर्कर शकुंतला चौधरी की डेथ हो गई। इन्हें पद्मश्री मिला था कौन से साल में? ये कामरूप से थी असम में, she was from Kamrup, right. तो इन्हें शकुंतला बैदेव बोलते थे प्यार से। इनकी उम्र थी 102 इयर्स और इन्हें पद्मश्री 2022 में मिला था। सो वेरी वेरी लेटेस्ट, लेकिन इनकी डेथ हो गई फरवरी 2022 में। इन्हें जमनालाल बजाज अवार्ड भी मिला था। ये काफ़ी रिनाउंड फ्रीडम फाइटर थी। और एक आश्रम है जिसको बोलते हैं सरनिया आश्रम, S A R A N I A. Sarania आश्रम कहाँ पर है? गुवाहाटी में है। वहाँ पर इन्होंने काफ़ी सारा समय बिताया और महात्मा गांधी जी भी रहे थे इस आश्रम में कुछ समय, तो महात्मा गांधी जी के साथ भी एसोसिएटेड थी। और जो गुवाहाटी में कस्तूरबा आश्रम है उनकी भी ये सुपरवाइजर रही हैं। तो बहुत सारे अवार्ड इन्हें मिले थे देशभक्ति के लिए। तो शकुंतला चौधरी की डेथ अभी अभी हो गई। असम के मुख्यमंत्री हेमंता बिश्वा शर्मा ने भारत का पहला night navigation mobile app launch किया है फेरी सर्विसेज के लिए। कौन सी नदी के ऊपर? ये नदी कौन सी है? तो ये नदी ऑफ कोर्स ब्रह्मपुत्रा की बात हो रही है। Guwahati is located on the bank of Brahmaputra river and so are many other places of Assam. तो ये जो मोबाइल ऐप है, एक्चुअली क्या है, अभी 19 फरवरी की बात है, 19 फरवरी 2022 को पहली नाइट जर्नी करी। एक फेरी है, फेरी मतलब एक नाव होती है बड़ी, जिसको फेरी बोलते हैं। तो एक फेरी गुवाहाटी और नॉर्थ गुवाहाटी के बीच में उसने इनलैंड वाटर ट्रांसपोर्ट किया। और ब्रह्मपुत्रा नदी पे आप जानते हैं कि जो इनलैंड वाटरवे है वो कौन सा है, उसको बोलते हैं नेशनल वाटरवे 2। सादिया से धुबरी तक एक्सटेंड करता है ब्रह्मपुत्रा नदी पे। तो यहाँ पे ई टिकटिंग सिस्टम भी शुरू हो गया है अब। अगर आप नेशनल वाटरवे 2 का इस्तेमाल करते हैं तो ई टिकटिंग भी हो गया है, डिजिटल टिकट आप खरीद सकते हैं। तो फेरी नाइट में चली, तो नाइट में जब वो चलेगी तो नेविगेशन प्रॉब्लम आएगा, इसके लिए भारत का पहला नाइट नेविगेशन ऐप लॉन्च किया गया है। और ये बनाया किसने है? ये जो बनाया है असम सरकार का जो जो स्टेट ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है, उन्होंने आईआईटी मद्रास के एक प्रोफेसर हैं के राजू, उनके साथ मिलकर बनाया है। के राजू आईआईटी मद्रास के एक रिनाउंड साइंटिस्ट हैं।
असम राइफल्स ने अपना 187th फाउंडेशन डे सेलिब्रेट किया। किस दिन किया? यह इन्होंने 24 मार्च को किया। तो आंसर है twenty fourth of March. Assam Rifle is the oldest paramilitary force of India. ये सबसे पुराना पैरामिलिट्री फोर्स है इंडिया का। ये 1835 में बना था और जब ये बना था तो इसको बोलते थे काचर लेवी। ये जो टी प्लांटेशंस हैं उनको बचाने के लिए ब्रिटिशर्स ने एक फौज बनाई थी, क्योंकि अंग्रेज जो हैं भारत में चाय का कल्टीवेशन काफ़ी ज़्यादा करते थे, तो टी प्लांटेशंस को प्रोटेक्ट करने के लिए एक फोर्स बनाई थी जिसको बोला गया काचर लेवी, जिसको आज हम असम राइफल्स के रूप में जानते हैं। और असम राइफल्स का हेडक्वार्टर शिलोंग में है। असम राइफल्स म्यांमार बॉर्डर पे तैनात रहता है मेनली, लेकिन दूसरे पर्पजेज के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो काचर लेवी को हमने असम राइफल्स नाम कब दिया था? 1917 में इसको हमने रीनेम करके असम राइफल्स बोलना स्टार्ट कर दिया था। और असम राइफल्स सबसे पुराना सेंट्रली आर्म्ड पुलिस फोर्स है, यानी कि पैरामिलिट्री फोर्स है। Is that clear? Assam Rifle कौन से मिनिस्ट्री के अंडर आता है? Assam Rifles ministry of home affairs के अंडर काम करता है। आगे बढ़ते हैं। अभी अभी असम में एक जो आर्कियोलॉजिस्ट की टीम है वो आई थी, उन्होंने 65 मिस्टीरियस जायंट सैंडस्टोन जार discover करे हैं, अनअर्थ किए हैं। खुदाई हुई थी, एक्सकवेशन हुआ था, तो वहां पर आप देख सकते हैं ये जो 65 है मिस्टीरियस जार मिले हैं। आपको बताना है कि ये कौन से कंट्री के सहयोग से हुआ है। तो ये जो साइंटिस्ट थे ये इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के थे, तो आंसर है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया। दो कंट्रीज के जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने ये एक्सकवेशन किया था डिफरेंट प्लेसेस में असम में, और वहां पर 65 मिस्टीरियस जायंट सैंडस्टोन जार मिले हैं। और इंडिया की तरफ से जो ये एक्सकवेशन को लीड किया था दो लोगों ने किया था। एक तो है मिस्टर तिलोक ठाकुरिया। तिलोक ठाकुरिया जो है ये नॉर्थ ईस्टर्न हिल यूनिवर्सिटी से हैं, और एक है उत्तम बथरी। उत्तम बथरी जो है ये गुवाहाटी यूनिवर्सिटी से हैं। तो दो मेन साइंटिस्ट जो हैं वो है तिलोक ठाकुरिया और उत्तम बथरी। गरभंगा रिजर्व फॉरेस्ट ये असम का ट्वेंटी फिफ्थ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बना है। आपको बताना है कि ये कौन से असम के किस बॉर्डर पे आता है। गरभंगा रिजर्व फॉरेस्ट ये असम और मेघालय बॉर्डर पर आता है। तो ये भी एक नई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी असम में बनी है और असम ने सिल्वर जुबली टच कर लिया है। असम में अब 25 वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गई हैं। तो Garbhanga reserve forest Assam Meghalaya border पर है। ये भी एक इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, अब ये बनी है। बहुत बड़ी नहीं है ये साइज में, 117 स्क्वायर किलोमीटर है सिर्फ, लेकिन रानी और गरभंगा रिजर्व फॉरेस्ट जो है वो अब एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी उनको डिक्लेयर कर दिया गया है।
अभी अभी डॉर्नियर 228 एयरक्राफ्ट, ये मेड इन इंडिया एयरक्राफ्ट है, इसको हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड बनाता है डॉर्नियर को। तो इसने अपना पहला कमर्शियल फ्लाइट ये अंडरटेक किया। असम के कौन से डिस्ट्रिक्ट से ये अरुणाचल प्रदेश के पासीघाट तक गया? पासीघाट ईस्ट सियांग डिस्ट्रिक्ट में आता है अरुणाचल के। तो याद रखिए असम में, असम में ये डिब्रूगढ़, असम में ये डिब्रूगढ़ से लेकर पासीघाट तक गया। This is very important question. और इसने अपनी पहली कमर्शियल फ्लाइट अभी अभी भरी है। ये जो डॉर्नियर एयरक्राफ्ट है ये छोटा एयरक्राफ्ट होता है, इसमें 17 लोग बैठ सकते हैं। So it is a 17 seater aircraft. और आपको ये भी बता दूं, एक कंपनी है Alliance Air, Alliance Air direct flight start कर रही है, डिब्रूगढ़ को पासीघाट और लीलाबरी से कनेक्ट करेगी। तो डिब्रूगढ़ को ना सिर्फ पासीघाट से कनेक्ट किया जाएगा बल्कि असम में ही एक जगह है लीलाबरी, वहां से भी कनेक्ट किया जाएगा, राइट। और बाद में फिर दूसरी जगह है, जैसे अरुणाचल प्रदेश में एक टाउन है जीरो, हिल स्टेशन है जीरो, उससे भी कनेक्ट किया जाएगा। अरुणाचल प्रदेश में एक जगह है तेजू, उससे भी कनेक्ट किया जाएगा। लेकिन अभी के लिए, अभी के लिए जो डिब्रूगढ़ है उसे पासीघाट और लीलाबरी से कनेक्टिविटी मिलेगी अलायंस एयर की फ्लाइट से। और ये कौन से एयरक्राफ्ट उड़ाएगी? अलायंस एयर डॉर्नियर 228। इससे मुझे याद आया, इंडिया में एक नई एयरलाइन भी स्टार्ट हुई है जिसे बोलते हैं आकाश एयर। इसमें 45% हिस्सा है राकेश झुंझुनवाला का, जिनकी डेथ अभी अभी हो गई है। और आकाश एयर की जो पहली फ्लाइट है वो मुंबई से अहमदाबाद तक थी। हमारे सिविल एविएशन मिनिस्टर ज्योतिरादित्य सिंधिया ने इनॉग्रेट करा है नॉर्थ ईस्ट इंडिया का पहला फ्लाइंग ट्रेनिंग अकेडमी। ये असम के लीलाबरी में ओपन हुआ है। ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में आता है? लीलाबरी। तो लीलाबरी लखीमपुर डिस्ट्रिक्ट में आता है। और ये जो ट्रेनिंग स्कूल है इसका नाम है red bird flight training academy. ठीक है, रेड बर्ड मतलब कंपनी जिसने खोला है ये फ्लाइंग ट्रेनिंग अकेडमी, उसका नाम है red bird flight training academy. इन्होंने एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के साथ मिलकर इसे ओपन किया है इस अकेडमी को। यहाँ पे 200 घंटे का कमर्शियल पायलट ट्रेनिंग दिया जाएगा और एयरबस या बोइंग 737 दोनों उड़ाने, दोनों विमान उड़ाने की ट्रेनिंग यहाँ पे मिलेगी। अभी अभी कौन सी कंपनी है जिसने कमीशन किया है इंडिया का पहला 99.999% pure green hydrogen pilot plant Assam में? ये इंडिया का पहला प्योर ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट है। तो ये जोरहाट में एस्टेब्लिश किया गया है। एक तो ये याद रखिए कहाँ पे सेटअप किया गया है, जोरहाट में, राइट। और ये ग्रीन हाइड्रोजन बनाएगा कितना, 10 केजी पर डे। तो ये किसने बनाया है? Oil India limited. Oil India limited जो कंपनी है ये एक नवरत्न कंपनी है। इंडिया में 13 कंपनियां हैं जो नवरत्न है इस समय और 11 कंपनियां हैं जो महारत्न है। तो ज्यादा बड़ी कंपनियां होती हैं महारत्न।
तो 10 केजी पर डे हाइड्रोजन ये बनाएगा, ग्रीन हाइड्रोजन। अब ग्रीन हाइड्रोजन होता क्या है? जब आप पानी, पानी को एच टू ओ बोलते हैं, जब आप पानी को ब्रेक करके हाइड्रोजन बनाते हैं, हाइड्रोजन अलग कर लेते हैं, ऑक्सीजन अलग कर लेते हैं रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स से, तो उसको बोलते हैं ग्रीन हाइड्रोजन। असम और मेघालय के बीच में भी जो बॉर्डर डिस्प्यूट है वो चल रहा है। तो हेमंता बिस्वा शर्मा, कॉनराड संगमा जो मेघालय के सीएम है, उनसे मिले और उनसे ये डिसाइड किया कि जो आठ सौ चौरासी किलोमीटर बॉर्डर है वहाँ पे कोई भी डिस्प्यूट है हम उनको सुलझाना चाहते हैं। और अभी स्टेप बाय स्टेप होगा ये, राइट। आप जानते हैं मेघालय असम से ही कार्व आउट होके बना था 1972 में। तो कुछ ऐसे विलेजेस हैं, कुछ ऐसे एरियाज हैं बॉर्डर पे जिनको लेकर डिस्प्यूट है। तो 12 एरियाज हैं जिनमें डिस्प्यूट है। 12 में से 6 एरियाज ऐसे हैं जिनमें फर्स्ट फेज में डिस्प्यूट कम किया जाएगा, रिजॉल्व किया जाएगा। ये 6 एरियाज हैं हाहिम, गेजोंग, ताराबारी, बौकलापारा, खानापारा, पिलिंगकाटा और रताचेरा। ये असम मेघालय बॉर्डर पर है। इनको लेकर जो डिस्प्यूट है वो खत्म किया जाएगा फर्स्ट फेज में। Is that clear? Assam का पहला ट्रांस टी स्टॉल ये कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है? इसको जो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी है वो चलाएगी इस टी स्टॉल को। तो ये कमरूप डिस्ट्रिक्ट में ओपन किया गया है। ऑल असम ट्रांसजेंडर एसोसिएशन ने इसको ओपन किया था। अभी अभी एक ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट बनेगा असम में, ये डोलू नाम की जगह पर बनेगा। ये डोलू जगह कहां पर है? ये उधौरबॉन असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी में आती है। ये कौन से डिस्ट्रिक्ट की बात हो रही है यहाँ पर? तो याद रखिए डोलू फेमस है, एक बेसिकली टी एस्टेट है। डोलू बहुत फेमस टी एस्टेट है, टी कल्टीवेशन काफी ज्यादा होता है यहाँ पे। ये काचर डिस्ट्रिक्ट में आता है। तो यहाँ पर एक ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट बनेगा। ये सिलचर से 24 किलोमीटर दूर है ये जगह डोलू। और यहाँ पे ग्रीनफील्ड, ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट क्या होता है? ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट मतलब बिल्कुल नया एयरपोर्ट। कई बार क्या होता है, हम जो हमारी मिलिट्री के एयर स्ट्रिप्स हैं उनको कन्वर्ट कर देते हैं सिविलियन एयरपोर्ट वगैरह में, वो सब नहीं, ये बिल्कुल स्क्रैच से एयरपोर्ट बनेगा, बिल्कुल शुरू से पूरा नया एकदम ये एयरपोर्ट बनेगा। असम के मुख्यमंत्री हेमंता बिस्वा शर्मा ने अभी अभी कर्मश्री अवार्ड दिए, सिविल सर्विसेज डे जब मनाया गया था उस दिन। तो ये कर्मश्री अवार्ड 5 ऑफिशियल्स को दिए असम सरकार के। आपको बताना है कि ये किस दिन मनाया जाता है सिविल सर्विसेज डे। तो सिविल सर्विसेज डे मनाया जाता है 21 अप्रैल को। तो आंसर है twenty first of April. Twenty first of April को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल को सरदार वल्लभ भाई पटेल, जो भारत के पहले होम मिनिस्टर थे इंडिपेंडेंट इंडिया के, उन्होंने एक स्पीच दिया था मेटकाफ हाउस दिल्ली में, और वहां पर उन्होंने हमारे जो आईएएस ऑफिसर्स हैं, सिविल सर्वेंट्स हैं, उन्हें स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया कहा था। तो उस दिन को हम याद करते हैं 21 अप्रैल को, इसीलिए सिविल सर्विसेज डे हम मनाते हैं। और ये 5 कौन हैं जिन्हें ये अवार्ड मिला है? 5 जो सिविल सर्वेंट्स हैं। ये खैर आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, बाकी एक बार वैसे बता देता हूँ आपको, एम एस लक्ष्मी प्रिया, वर्नाली डेका और और भी हैं डॉक्टर अंबिका डेका, राकेश कुमार और कीर्ति जल्ली, तो इस तरह के लोग हैं। एक बितुपन नियोग भी हैं, तो इस तरह से इनको मिला था। लेकिन अगेन ये सब आपको बिल्कुल याद रखने की जरूरत नहीं है कि किसे मिला है, आप बस ये याद रख लीजिए कितने लोगों को मिला है। तो फाइव ऑफिशियल्स और उनकी टीम को मिला था। Is that clear? Himanta Biswa Sarma ने कर्मश्री अवार्ड दिए थे। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे मैंने लिख दिया है वैसे किस किस को मिले हैं, अगर आप थोड़ा डिटेल चाहते हैं तो इस वीडियो का पीडीएफ मैं शेयर कर दूंगा, उसमें इनके नाम लिखे हैं कि किस किस को मिला है और क्यों मिला है। कौन से आईपीएस ऑफिसर हैं असम मेघालय कैडर के जिन्हें अभी अभी होम मिनिस्टर से medal for excellence in police training मिला है? Medal for excellence in police training, क्या नाम है इनका? तो इनका नाम है संजुक्ता प्राशर। संजुक्ता प्राशर जो हैं ये अभी एनआईए में डेप्यूटी इंस्पेक्टर जनरल हैं, डीआईजी हैं, और एनआईए के भी नए डायरेक्टर जनरल बने हैं कौन? मिस्टर दिनकर गुप्ता। दिनकर गुप्ता जो हैं वो एनआईए के नए डायरेक्टर जनरल बने हैं, नेशनल इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी, ये ध्यान रखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक नई स्पीशीज अभी अभी मिली है, एंडोस्लिटा मैकुंडेई, ये असम में डिस्कवर हुई है। ये कौन से जानवर की स्पीशीज है? ये जो एनिमल है जिसकी ये स्पीशी है इसको बोलते हैं मौत। तो ये एक मौत की स्पीशी है और ये इसको एंडोस्लिटा मैकुंडेई क्यों बोलते हैं? तो मैकुंडेई इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये जो स्पीशी है ये Makunda Christian leprosy and general hospital के आसपास पाई गई है, राइट। तो एक पर्सन है विजय आनंद इस्मावल और उनकी वाइफ एन, वो करीमगंज में आए थे, पहले तमिलनाडु में रहते थे। उन्होंने मकुंदा क्रिश्चियन लेप्रसी और जनरल हॉस्पिटल स्टार्ट किया था और उन्होंने ही, विजय आनंद इस्मावल ने ही ये स्पीशीज डिस्कवर करी है और इसीलिए इसका नाम भी इन्होंने एंडोस्लिटा मैकुंडेई रखा है। Is that clear? और ये Makunda Christian leprosy and general hospital कहाँ है? ये करीमगंज में है, असम में। It is in Karimganj. Assam के कौन से डिस्ट्रिक्ट में इंडियन ऑयल ने एम फिफ्टीन पेट्रोल बनाने के लिए नया प्लांट लगाया है? Again it's a very important question. India में पहली बार ये एम फिफ्टीन पेट्रोल का प्लांट लगा है और ये तिनसुकिया में लगा है। तो आंसर है तिनसुकिया। एम फिफ्टीन मतलब क्या होता है? ये वो पेट्रोल है जिसमें हम फिफ्टीन परसेंट मीथेनॉल मिक्स कर देते हैं, फिफ्टीन परसेंट मीथेनॉल। और मिक्स करके फायदा क्या होता है फिफ्टीन परसेंट मीथेनॉल को?
क्योंकि इसमें पेट्रोल कंजम्पशन कम हो जाता है। 15% मीथेनॉल का मतलब ये है, अगर आप 100 एम एल पेट्रोल यूज करते हैं तो उसमें 85 एम एल ही पेट्रोल है और 15 15 एम एल उसमें मीथेनॉल है। तो पेट्रोल कंजम्पशन कम हो जाएगा, पेट्रोल कंजम्पशन कम हो जाएगा तो हमारा इंडिया इंपोर्ट बिल हमारा कम हो जाएगा, करंट अकाउंट डेफिसिट कम हो जाएगा, क्योंकि पूरा का पूरा पेट्रोल हमें खरीदना पड़ता है, इंडिया में पेट्रोल उतना ज़्यादा नहीं होता, राइट। और तिनसुकिया में ही ये क्यों लगाया है? तिनसुकिया में ही एक्चुअली क्या है, आप जानते हैं यहाँ पर जो दिगबोई है, यहाँ पे एक्चुअली एक जो ये एम फिफ्टीन प्लांट लगा है, ये असम पेट्रोकेमिकल लिमिटेड जो नमरूप में है उन्होंने लगाया है in the vicinity of Digboi, ठीक है, in the vicinity of Digboi. तो तिनसुकिया के ये बिल्कुल पास है, असम पेट्रोकेमिकल लिमिटेड नमरूप दिगबोई के एकदम पास है। और मीथेनॉल एक क्लीन फ्यूल है, इससे रेजिड्यू भी नहीं होता ज़्यादा, तो ये भी कुछ रीजंस हैं जिसकी वजह से मीथेनॉल मिक्सिंग हम कर रहे हैं। हमारी एक नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी भी है जिसमें हम 20% इथेनॉल मिक्स करना चाहते हैं। वो मीथेनॉल है लेकिन यहाँ पे इथेनॉल की बात कर रहा हूँ। तो इथेनॉल क्योंकि ज़्यादातर प्लांट सोर्सेज से बनता है तो इससे फार्मर की इनकम भी बढ़ेगी, और 20% इथेनॉल को मिक्स करने का हमारा जो टारगेट है वो है 2025। पहले 2030 था लेकिन अब है 2025। Is that clear? अभी अभी असम के कौन पर्सन है जिन्हें यंग एग्जीक्यूटिव अवार्ड मिला है? ये airport council international Asia Pacific ने उन्हें दिया है। इनका नाम है रकीबुद्दीन अहमद। ये एक फेमस एनवायरमेंटलिस्ट हैं असम से, इन्हें ये अवार्ड मिला है। ये अवार्ड 2009 में स्टार्ट हुआ था और एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल एसीआई का हेडक्वार्टर मॉन्ट्रियल में है। असम कैंसर केयर फाउंडेशन ये एक कोलैबोरेशन है असम सरकार और कौन सी कंपनी के बीच में? तो याद रखिए ये टाटा ट्रस्ट और असम कैंसर केयर फाउंडेशन के बीच में है और टोटल 17 मेडिकल फैसिलिटीज ये रन करते हैं, राइट। तो प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भी इनॉग्रेशन किया था अभी असम कैंसर केयर फाउंडेशन के कुछ फैसिलिटीज़ हैं टाटा ट्रस्ट के साथ मिलके जो बने हैं, उनका इनॉग्रेशन प्रधानमंत्री मोदी ने किया था। और जो ये 17 हैं इनमें से 7 का इनॉग्रेशन उन्होंने किया था, डिब्रूगढ़, बारपेटा, तेजपुर, जोरहाट, लखीमपुर, कोकराझार और दरांग में। खैर ये सब आपको याद नहीं रखना है, बस टोटल आप याद रख लो। टोटल 7 इनॉग्रेट किए थे उन्होंने 17 में से, और टाटा ट्रस्ट के साथ मिलकर ये कैंसर केयर फाउंडेशन हॉस्पिटल्स खोलता है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी असम में जब आए थे तो उन्होंने दीफू में एक वेटनरी कॉलेज का फाउंडेशन स्टोन रखा, डिग्री कॉलेज वेस्ट कार्बी आंगलोंग में और एग्रीकल्चरल कॉलेज बनेगा कोलोंगा जो वेस्ट कार्बी आंगलोंग में है, तो उनका उन्होंने फाउंडेशन स्टोन रखा। इनमें 500 करोड़ रुपए का खर्चा आएगा। इतना ही नहीं, अमृत सरोवर बनेंगे बहुत सारे। आप जानते हैं इंडिया के हर डिस्ट्रिक्ट में 75 अमृत सरोवर बनेंगे, राइट। पहला अमृत सरोवर इंडिया का यूपी में बना था।
और डिब्रूगढ़ में सेवन कैंसर केयर हॉस्पिटल्स जो हैं पीएम ने इनॉग्रेट करे, जिनमें से डिब्रूगढ़ कैंसर सेंटर सात मैंने बता दिए कहाँ पे किए थे, उनमें डिब्रूगढ़ कैंसर हॉस्पिटल भी था। और बस टोटल ये याद रखिए, टोटल 17 कैंसर हॉस्पिटल है, इनमें से सेवन इनॉग्रेट किए थे प्रधानमंत्री मोदी ने। आगे बढ़ते हैं। अभी अभी इनमें से कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने एक रिपोर्ट रिलीज करी है on Assam as India's gateway to ASEAN? तो ये जो रिपोर्ट है वो ये कहती है कि एक 75 बिलियन डॉलर की इकोनॉमी असम बन सकता है 2025 तक। तो ये रिपोर्ट रिलीज करी है एशियन डेवलपमेंट बैंक ने, एडीबी, जिसका हेडक्वार्टर फिलीपींस की कैपिटल मनीला में है, राइट। तो अस, जो असम है वो गेटवे टू आसियान उन्होंने कहा है इस रिपोर्ट में। सोनबील ये लार्जेस्ट वेटलैंड है नॉर्थ ईस्ट का और सेकंड लार्जेस्ट सीजनल वेटलैंड है एशिया का। ये कहाँ पर है, ये अभी अभी न्यूज़ में आया था। तो सेंट्रल गवर्नमेंट इसको क्लीन करना चाहती है और इसको काफ़ी ज़्यादा प्रमोट करना चाहती है। सोनबील एक फ्रेश वाटर लेक है which is surrounded by hills और ये असम के करीमगंज डिस्ट्रिक्ट में है। इनफैक्ट असम में एक लेक और है जिसको बोलते हैं दीपोर बिल और ये रामसर साइट है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि रामसर साइट है दीपोर बील लेक। आगे बढ़ते हैं। असम का कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसको पहले रंगपुर बोलते थे? ये एक हिस्टोरिकल टाउन है असम में। ये अहोम्स का कैपिटल भी होता था, राइट। तो अहोम्स ने 600 साल से ज़्यादा असम पे रूल किया था। तो हिस्टोरिकल टाउन है, इसको रंगपुर बोलते थे। तो ये किस डिस्ट्रिक्ट की बात हो रही है? तो याद रखिए ये बात हो रही है शिवसागर डिस्ट्रिक्ट। शिवसागर डिस्ट्रिक्ट में जो अहोम किंगडम के रेलिक्स हैं, अहोम इरा के जो अवशेष हैं, उनको एक ग्लोबल टूरिज्म हब में कन्वर्ट किया जाएगा। ये अनाउंसमेंट किया था अभी अभी हेमंता बिश्वा शर्मा ने। Is that clear? Ahom dynasty के 551 मॉन्यूमेंट्स हैं, हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट जो शिवसागर और उसके आसपास हैं। और वो जो प्रोबेबल लिस्ट है वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की, यूनेस्को ने उसमें भी इंक्लूड किया था 2019 में। शिवसागर को पहले रंगपुर बोलते थे और ये अहोम किंगडम की कैपिटल भी थी। क्लियर? अभी अभी गंगा और ब्रह्मपुत्रा नदी में सबसे लंबा जो शिप जिसने सेल किया है उसका क्या नाम है? ये श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट से लेकर पांडु पोर्ट जो है गुवाहाटी में, वहां तक उसने सेल किया। तो इसका नाम है एम वी राम प्रसाद बिस्मिल। हमारे फ्रीडम फाइटर राम प्रसाद बिस्मिल के नाम पे इसका नाम रखा गया है और ये सबसे लंबा जहाज है जो गंगा से लेकर ब्रह्मपुत्रा नदी में चला है। इसकी लेंथ है 90 मीटर्स और इसकी विड्थ है 26 मीटर्स। Is that clear? ये कहां से कहां तक चला? श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट हल्दिया। श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट हम कोलकाता पोर्ट को बोलते हैं बेसिकली। सबसे पुराना पोर्ट है इंडिया का, 1870 में बना था।
152 इयर्स पुराना है और वहां से पांडु पोर्ट तक ये जो शिप है वो सेल किया था। कौन सा इंस्टीट्यूट है असम का जिसने इंडिया का पहला next generation probiotic bacteria Lactobacillus plantarum develop किया है, जिससे हेल्दी एजिंग की होप जनरेट होती है? तो याद रखिए ये प्रोबायोटिक बैक्टीरिया एजिंग को कम करता है और इसको Indian Institute of Advanced Study in Science and Technology Guwahati ने डेवलप किया है। इसका नाम है Lactobacillus plantarum JBC five. Export preparedness index आया अभी भारत सरकार का, नीति आयोग ने दिया था इस इंडेक्स को। एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स, इसमें असम की क्या रैंक थी? तो असम इसमें फिफ्टींथ नंबर पे था। इसको गुजरात ने टॉप किया है, राइट। एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स में दिखा देता हूं, तो इसमें गुजरात ने ओवरऑल इसे टॉप किया है और आप यहाँ पे असम की रैंक देख सकते हैं, असम की रैंक है फिफ्टीन। गुजरात के बाद दूसरे नंबर पर रहा महाराष्ट्र और तीसरे नंबर पर रहा कर्नाटका। इस इंडेक्स को नीति आयोग ने दिया था। और यहाँ पे जो हिमालयन स्टेट्स हैं उनमें नंबर वन रहा उत्तराखंड, यूनियन टेरिटरीज में नंबर वन रहा दिल्ली, और इसमें एक कैटेगरी और थी लैंड लॉक्ड स्टेट्स, उसमें नंबर वन रहा हरियाणा। अब वन स्टेशन वन प्रोडक्ट की बात करते हैं। हमने जब ये वीडियो स्टार्ट किया था तो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की बात की थी, अब मैं बात कर रहा हूं वन स्टेशन वन प्रोडक्ट। वही कंसेप्ट है, बस इसमें क्या है कि हर रेलवे स्टेशन से रिलेटेड भी हम एक प्रोडक्ट एसोसिएट कर दें और उसकी मार्केटिंग करें। तो नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे ने भी one station one product scheme को स्टार्ट किया है। ये इंडियन रेलवेज ने किया है, हर रेलवे जोन इसे स्टार्ट कर रहा है। तो इसमें रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करेगा और दूसरी जो भी सहायता है वो प्रोवाइड करेगा for selling the products at railway station, जिससे लोकल आर्टिजान्स अपने प्रोडक्ट जो है उनको प्रमोट भी कर सकें और सेल भी कर सकें। तो ये scheme north east frontier railway के फाइव स्टेशंस पे अभी के लिए लॉन्च हुई है, राइट। तो इस स्कीम में असमीज जो गमोचा है, गमछा गमोसा जिसे बोलते हैं, ये गुवाहाटी स्टेशन पर इसके लिए एक स्टॉल लगाया गया है, ठीक है। ये स्टॉल लगाया गया है गुवाहाटी स्टेशन पर असमीज गमछा के लिए। इसी तरह से अलीपुरद्वार जंक्शन स्टेशन जो है अलीपुरद्वार वेस्ट बंगाल में, वहां पर जूट और टिम्बर के लिए स्टॉल लगाए गए हैं। दार्जिलिंग टी के लिए दार्जिलिंग स्टेशन जो है उसमें स्टॉल लगाए गए हैं। फिर नाहरलागुन स्टेशन अरुणाचल प्रदेश, वहां पर ट्रेडिशनल हेडगेयर जिन्हें लोकली गेल बोलते हैं, जो ट्राइबल वुमेन पहनती हैं अरुणाचल में, उनके लिए लगाया गया है। और असम टी के लिए तिनसुकिया स्टेशन के ऊपर स्टॉल लगाया गया है।
असम का कौन सा सिटी है जहां पे हुनर हाट मेला पहली बार लगा नॉर्थ ईस्ट में? हुनर हाट मेला कौन करवाता है? मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स। और हमारी माइनॉरिटी अफेयर मिनिस्टर कौन है अभी? स्मृति ईरानी। स्मृति ईरानी ये हमारी women and child development minister भी हैं। इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है अमेठी जो यूपी में है। तो हुनर हाट पहली बार कहाँ लगा था? ये गुवाहाटी में ऑर्गेनाइज हुआ था। तो आंसर है Guwahati. Is it clear? Answer है गुवाहाटी। गुवाहाटी में कहाँ? गुवाहाटी में जीएस रोड है, खानपारा वेटरनरी कॉलेज ग्राउंड, वहां पर यह लगा था। अभी अभी एक इनलैंड वाटरवे वेसल है, एक जहाज है जिसका नाम है एमवी लाल बहादुर शास्त्री। ये फूड ग्रेन्स इसने कैरी किए और ये बिहार के कौन से शहर से गुवाहाटी तक गया था? तो याद रखिए ये पटना से गया गुवाहाटी। पहले नेशनल वाटरवे वन जो प्रयागराज से हल्दिया तक है, फिर नेशनल वाटरवे टू, तो ये बिहार के पटना से असम के गुवाहाटी तक इसने ट्रेवल किया। इस जहाज का नाम क्या है? M V Lal Bahadur Shastri. Is that clear? तो और ये गुवाहाटी में जो पांडु पोर्ट है वहां पे इसने डॉक किया था। और ये चला कहां से था? गैईघई पोर्ट, गैई घाट पोर्ट ये पटना में है, वहां से लेकर ये पांडु पोर्ट गुवाहाटी तक इसने सेल किया और ये बांग्लादेश होके गया था। आगे बढ़ते हैं। अभी अभी नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे का कौन सा डिपो है, मेंटेनेंस डिपो, जहां पे पहला smart automatic coach washing plant लगा है। ये ऑटोमेटिक रेल के जो डब्बे हैं उन्हें क्लीन करेगा। तो ये लगा है कामाख्या कोच मेंटेनेंस डिपो जो गुवाहाटी में है। कामाख्या एक टेम्पल भी है कामाख्या देवी का, जहां पे अंबुबाची मेला भी लगता है। तो यहाँ पे, और ये 300 लीटर पानी यूज करेगा जिसमें 80% रिसाइकल्ड वाटर होगा। तो सिर्फ 60 लीटर फ्रेश वाटर होगा, उसमें से 240 लीटर तो रिसाइकल्ड वाटर यूज करेगा। और वैसे अगर आप रेल के डब्बों को साफ करते हैं तो 1500 लीटर पानी एक कोच को साफ करने में लग जाता है मैनुअली, लेकिन इससे लगेगा सिर्फ 300 लीटर। और ये लगा है कामाख्या कोच मेंटेनेंस डिपो के ऊपर। Office of the chief electoral officer of Assam, उन्होंने दिव्यांग सारथी निर्वाचन ऐप जो है उसे रीएक्टिवेट किया है। ये ऐप पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज जो हैं उनके लिए है। माजुली में जो बाई इलेक्शन हुए थे उसके लिए ये ऐप लॉन्च हुआ था, दिव्यांग सारथी निर्वाचन। तो आपको बताना है कि चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर कौन है असम का। इनका नाम है नितिन खड़े। नितिन खड़े। और ये जो ऐप है डिसेबल्ड पर्सन आराम से वोट कर सके उनकी हेल्प करने के लिए लॉन्च हुआ था दिव्यांग सारथी निर्वाचन, माजुली बाई इलेक्शन में यूज हुआ था।
असम में नुमालीगढ़ रिफाइनरी है, तो इन्होंने कोलैबोरेट करा है कौन सी कंपनी के साथ? ये इथेनॉल बनाएंगे बैम्बू से, इथेनॉल बनाएंगे बैम्बू से, तो इन्होंने पार्टनरशिप करी है फिनलैंड कंट्री के साथ। फिनलैंड कंट्री के साथ, फिनलैंड की हेल्प से ये नुमालीगढ़ रिफाइनरी बैम्बू से इथेनॉल बनाएगी और असम में बैम्बू कल्टीवेशन काफी ज्यादा होता है। असम के फाइनेंस मिनिस्टर कौन है जिन्होंने स्टेट बजट अभी अभी प्रस्तुत किया था? तो इनका नाम है अजंता नियोग। अजंता नियोग ये फाइनेंस और सोशल वेलफेयर मिनिस्टर हैं असम में। ये पहली वुमेन है जो असम में फाइनेंस मिनिस्टर हैं। ये गोलाघाट असेंबली सीट से चुनाव लड़, लड़ती हैं। इनकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो है गोलाघाट। और असम बजट में क्या क्या अनाउंस हुआ है, लेटेस्ट बजट जो आया है 2022 का, तो टोटल जो बजट है इस बार असम का वो है एक लाख उन्नीस हजार सत्ताईस करोड़ टोटल जो बजट है। फिर उसमें आप डिफरेंट चीज़ें देख सकते हैं जैसे capital expenditure, revenue expenditure, receipts वगैरह वो सब आप देख सकते हैं। बाकी जो सॉफ्ट अनाउंसमेंट्स हुई हैं उनमें दो बड़े ब्रिज बनेंगे, एक सुबानसिरी नदी के ऊपर धूनागिरी में बनेगा और सरकार, भारत सरकार इसमें हेल्प करेगी और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक इसके लिए लोन देगा, ए आई आई बी, राइट। एक ब्रिज और बनेगा जो माजुली को बीहा बिहपुरिया और नेमाती से कनेक्ट करेगा, ठीक है। इतना ही नहीं, एविएशन टरबाइन फ्यूल के ऊपर वन परसेंट वैट कम लगेगा असम में। फिर नए एयरपोर्ट प्रपोज किए गए हैं कार्बी आंगलोंग और सिलचर में। तीन हेलीपोर्ट बनेंगे नागांव, गेलेकी और हैफलोंग में। हेलीपोर्ट हेलीपोर्ट हेलीकॉप्टर के लिए होते हैं, एयरपोर्ट प्लेन्स के लिए होते हैं। तो एयरपोर्ट कहाँ बनेंगे? दो नए, कार्बी आंगलोंग और सिलचर में, और हेलीपोर्ट बनेंगे नागांव, गेलेकी और हैफलोंग में। एक ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट दीफू में भी बनेगा और रूपसी एयरपोर्ट को और ज़्यादा डेवलप किया जाएगा, उसको एक्सपेंड किया जाएगा रूपसी एयरपोर्ट, ठीक है। फिर जोरहाट एयरपोर्ट जो बन रहा है वो भी आ, उसके लिए भी अलॉटमेंट हुआ है पचास एकड़ ज़मीन का। सिलचर में आ, जो ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट बन रहा है उसके लिए भी लैंड एक्वायर हुआ है और लीलाबरी एयरपोर्ट को एक्सपेंड करने के लिए भी लैंड एक्वायर हुआ है। जोरहाट जेल, इसको North East Freedom Fighters Memorial Park के तौर पे डेवलप किया जाएगा। मैं रिपीट करता हूं, North East Freedom Fighters Memorial Park Jorhat jail को इस रूप में डेवलप किया जाएगा। और मनीराम देवन समाधि और गोमधार कोंवर समाधि, ये जोरहाट में है, इनको रेनोवेट किया जाएगा, राइट। और लाइट एंड साउंड शो हुआ करेंगे रंगघर शिवसागर में टू अट्रैक्ट फॉरेन टूरिस्ट। इतना ही नहीं, एक म्यूजियम बनेगा प्रतिमा पांडे बरुआ म्यूजियम, ये गौरीपुर में बनेगा, धुबरी में, राइट। इसका नाम होगा Pratima Pandey Barua museum at Gauripur in Dhubri, क्योंकि ये जानी मानी एक फोक सिंगर थी। फिर एक मिशन जीरो ड्रॉप आउट चला है, जिसमें जो वल्नरेबल गर्ल चिल्ड्रन हैं उनको मैप किया जाएगा, वो कहाँ कहाँ पे रहती हैं, और फिर कोशिश की जाएगी कि स्कूल से वो ड्रॉप आउट ना करें। एक महाप्रभु जगन्नाथ कम्युनिटी और स्किल सेंटर बनेगा, 800 टी गार्डन्स जो है उनमें बनेगा ये, for skilling tea tribe youth and organising community based events. Pragyan Bharati Yojana को कंटिन्यू किया जाएगा, free text books, hostel mess dues, admission fee waiver वगैरह बीपीएल स्टूडेंट्स के लिए। दस हज़ार रुपये का मोबिलिटी ग्रांट लड़कियों को मिलेगा। तो ये सब प्रज्ञान भारती योजना कंटिन्यू रहेगी। आरोहन को रीलॉन्च किया गया है, जिसमें गर्ल्स और बॉयज़ जिनकी फर्स्ट पोजीशन आती है क्लास नाइन में, उन्हें प्रीमियर एकेडमिक इंस्टीट्यूशन जैसे आईआईटी गुवाहाटी वगैरह में एक्सपोजर मिलेगा और हर स्टूडेंट को दो हज़ार रुपये मिलेंगे बुक्स वगैरह खरीदने के लिए और मोबिलिटी ग्रांट मतलब ट्रांसपोर्ट के लिए। फिर सियोज अक्सोम अभिजन, इससे ये जो योजना है इसमें असम में ग्रीन कवर बढ़ेगा, ठीक है, 36% से 38% हमें करना है पाँच सालों में मियावाकी मॉडल पर, मियावाकी फॉरेस्ट भी यहाँ पे बनेंगे। तो ये सब चीज़ें हैं। असम में 200 इलेक्ट्रिक व्हीकल और 100 सीएनजी बसेस भी चलेंगे स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट गुवाहाटी के तहत। फिर तीन नए मेडिकल कॉलेज बनेंगे शिवसागर, करीमगंज और गोलपारा में। सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल बनेगा आईआईटी गुवाहाटी में। फिर यहाँ पर एक हज़ार बुनियादी स्वास्थ्य केंद्र बनेंगे, राइट। आयुर्वेदिक कॉलेज बनेंगे नए दुधनोई और पलाशबारी में। फिर स्नेह स्पर्श प्लस स्कीम चलाई गई है, जिसमें वो बच्चे जो सेरिब्रल पाल्सी से पीड़ित हैं उनकी केयर की जाएगी। और अपूर्ण घर और विद्या लक्ष्मी स्कीम पे भी सरकार अच्छा खासा खर्चा कर रही है। डियरनेस अलाउंस जो है वो तीन परसेंट इंक्रीज होगा। महंगाई भत्ता, भाषा गौरव योजना चल रही है, उसमें 28 करोड़ अस्सी लाख रुपए खर्च होगा। फिर मुख्यमंत्री सौर शक्ति प्रकल्प, इसमें क्लीन एनर्जी के लिए 4000 करोड़ रुपए सरकार खर्च करेगी। यूथ कमीशन बनेगा मुख्यमंत्री विकास आरु नियोग असोनी योजना के तहत, इसमें जो कैंडिडेट हैं उन्हें कोचिंग वगैरह दी जाएगी डिफरेंट एग्जाम्स के लिए। Amrit Guwahati integrated global city, Amrit gig city बोलते हैं, वो भी डेवलप की जाएगी। और मेन तो यही है। बाकी अरुणोदय योजना में जो असिस्टेंस है वो अब बारह सौ पचास रुपये महीना होगी, बारह सौ पचास रुपये महीना।
फिर एलिवेटेड कॉरिडोर बनेगा सेफ पैसेज ऑफ एनिमल्स के लिए काजीरंगा से कार्बी आंगलोंग, इसमें खर्चा होगा चार हज़ार आठ सौ पैंसठ करोड़। नो एलिफेंट कॉरिडोर भी बनेंगे, नो एलिफेंट कॉरिडोर बनेंगे। एलिफेंट से याद आया, अभी एक इंडिया में नया एलिफेंट रिजर्व बना है जिसका नाम है अगस्ता मलाई एलिफेंट रिजर्व। ये इंडिया का थर्टी सेकेंड और तमिलनाडु का फिफ्थ एलिफेंट रिजर्व है। इंडिया में थर्टी टू एलिफेंट रिजर्व्स हो गए हैं। काजीरंगा नेशनल पार्क, यहाँ पे लैंड एक्विजिशन वगैरह होगा to compensate displaced family. Eco sensitive zone बनेगा काजीरंगा में। मिशन वसुंधरा सेकेंड फेज इसका चला है, तो इसमें next generation land related services दी जाएंगी, डिजिटाइजेशन ऑफ लैंड रिकॉर्ड्स वगैरह होगा मिशन वसुंधरा। और lower Kopili hydro power project भी असम में बनेगा 120 मेगावाट। तो जो भी बजट में मेन मेन अनाउंसमेंट्स थी वो मैंने आपको बता दी हैं। बजट में आप इतना ही याद रखिए क्योंकि बहुत ज़्यादा आप याद रख नहीं पाएंगे। आप उतना ही पढ़िए जितना आपको याद रह सके, जितना आप रिवाइज कर सकें, रिटेन कर सकें, वो ही बेस्ट रहता है। असम के गवर्नर जगदीश मुखी, उन्होंने कौन सा इनिशिएटिव लॉन्च किया है बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन एडमिनिस्ट्रेशन का, जिससे जो बोडो यूथ हैं उन्हें कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर किया जा सके। तो इस इनिशिएटिव का नाम क्या है? इसका नाम है Bodoland super fifty mission. Bodoland super fifty mission. जैसे O N G C super thirty है या बिहार में जो सुपर थर्टी है आनंद कुमार का, इसी तरह का है ये, राइट। बोडोलैंड सुपर फिफ्टी मिशन, इसमें ग्यारह महीने फ्री रेजिडेंशियल कोचिंग और मेंटरशिप मिलेगी स्टूडेंट्स को, राइट। तो इसमें फिफ्टी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे, दस होंगे बक, मतलब जो पांच डिस्ट्रिक्ट्स हैं, बक्सा, चिरांग, कोकराझार, तुमुलपुर और उदलगुरी, यहां से टेन हर डिस्ट्रिक्ट से टोटल फिफ्टी स्टूडेंट्स को फ्री कोचिंग मिलेगी। स्पेशलिटी टी जो नाहर चुकबरी फैक्ट्री है डिब्रूगढ़ में, वहां की एक स्पेशल टी आती है, उसका क्या नाम है? ये एक किलो बिकती है एक लाख रुपए की। अभी ये गुवाहाटी में ऑक्शन हुआ था, वहां पे निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे यानी लगभग एक लाख रुपए में एक किलो बिकी है। तो इसका नाम है golden pearl, golden pearl, right. ये बहुत फेमस एक टी है और ये नाहर चुकबरी फैक्ट्री की टी है। Is that clear? ऐसे ही एक टी आपको और बताता हूं जिसको बोलते हैं मनोहरी गोल्ड। ये कहां की टी है असम में? मनोहरी गोल्ड, ये डिब्रूगढ़ से है। डिब्रूगढ़ की टी है Manohari gold. Manohari tea estate है डिब्रूगढ़ में, वहां की बहुत फेमस ये टी है। और ये जो नाहर चुकबरी है ये डिब्रूगढ़ में है, ये भी ये भी डिब्रूगढ़ में है।
आपको बताना है कौन से यूनियन मिनिस्टर हैं जिन्होंने नॉर्थ ईस्ट का पहला फार्माकोलॉजी और केमिस्ट्री लेबोरेटरी इनॉग्रेट करा है। ये गुवाहाटी में जो पंचकर्मा सेंटर ऑफ एक्सेलेंस है वो, और वो भी इनॉग्रेट हुआ है यहाँ पे। और सेंट्रल आयुर्वेदा रिसर्च इंस्टीट्यूट में नॉर्थ ईस्ट का पहला फार्माकोलॉजी और केमिस्ट्री लेबोरेटरी इनॉग्रेट करा। ये दोनों चीज किसने करी? ये करी असम के पूर्व चीफ मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल ने। अभी ये आयुष मिनिस्टर भी हैं और ये ports, shipping and waterways minister भी हैं इंडिया के। तो दो चीजें इनॉग्रेट करी है इन्होंने, एक तो नॉर्थ ईस्ट का पहला फार्माकोलॉजी और केमिस्ट्री लेबोरेटरी ये इनॉग्रेट हुआ है सेंट्रल आयुर्वेदिक रिसर्च इंस्टीट्यूट में, और पंचकर्म सेंटर ऑफ एक्सेलेंस ये इनॉग्रेट हुआ है स्टेट आयुर्वेद कॉलेज गुवाहाटी में। Is that clear? आगे बढ़ते हैं। रियान पराग ये क्रिकेट खिलाड़ी हैं असम के, ये आईपीएल में कौन सी टीम के लिए खेले? रियान पराग ने हिस्ट्री क्रिएट करी, ये नॉर्थ ईस्ट के पहले खिलाड़ी हैं जिन्होंने एक करोड़ सैलरी मार्क ब्रीच किया इंडियन प्रीमियर लीग में, और ये राजस्थान रॉयल्स के लिए खेलते हैं। तो ये असम के खिलाड़ी हैं Riyan Parag and he plays for Rajasthan Royals. Is that clear? आगे बढ़ते हैं। इनफैक्ट रियान पराग के जो फादर थे ना, उनका नाम है पराग दास, वो भी असम के लिए फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेलते थे। असम के चीफ मिनिस्टर हेमंता बिश्वा शर्मा ने अनाउंस करा है कि स्टेट गवर्नमेंट सेलिब्रेट करेगी लचित बोरफुकान जो थे अहोम किंगडम के जनरल, उनकी 400 बर्थ एनिवर्सरी जो 2022 में है। लचित दिवस कब मनाया जाता है? तो लचित दिवस जो है वो 24 नवंबर को मनाया जाता है। लचित दिवस, राइट। लचित बोरफुकान आपको याद होगा, battle of Saraighat. In fact Ahoms ने मुगल्स को कई बार हराया था। तो 1671 में जो बैटल ऑफ सरायघाट हुई थी उसमें अहोम किंगडम के जनरल थे लचित बोरफुकान, कमांडर थे, और उनको हम याद करेंगे। 400 बर्थ एनिवर्सरी है ये उनकी, आ, ये भी ध्यान रखना है आपको। इतना ही नहीं, जो लचित बोरफुकान का जो मैदम है, मैदम मतलब बरियल ग्राउंड जोरहाट में है, उसको भी सरकार डेवलप करेगी, उसको भी सरकार डेवलप करेगी। तो 24 नवंबर का दिन लचित दिवस के रूप में मनाया जाता है। इतना ही नहीं, असम की सरकार एक लचित बोरफुकान गोल्ड मेडल भी देती है जो एनडीए का बेस्ट कैडेट होता है उसे, ठीक है ना, उसे लचित बोरफुकान गोल्ड मेडल दिया जाता है। इनमें से अहोम रिचुअल कौन सा है जिसमें हम अप, जो एंसेस्टर्स हैं, पूर्वज हैं हमारे, उनको रेस्पेक्ट पे करते हैं? तो इस रिचुअल को क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं मेदम में फी। ये एनुअल अहोम रिचुअल है of offering obeisance to the ancestors. तो चीफ मिनिस्टर ने एक प्रोग्राम हुआ था धेमाजी में, वो अटेंड किया था। और अब ये जो मेदम में फी है ये सिर्फ अहोम कम्युनिटी में रिस्ट्रिक्ट नहीं है, बल्कि असम में काफ़ी पॉपुलर ये हो चुका है, राइट। और इनफैक्ट चीफ मिनिस्टर ने यह भी कहा कि वो हैबंग हिस्टोरिक सिटी है, हैबंग, उसको भी डेवलप करेंगे। ये अहोम डायनेस्टी के जो फाउंडर थे उनकी सेकंड कैपिटल थी, राइट। उनका नाम था स्वर्गदेव सिउकाफा। तो हैबोंग को भी डेवलप किया जाएगा, ये भी मुख्यमंत्री ने अभी अभी कहा है। और मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि 20 लाख रुपए वो प्रोवाइड करेंगे प्लेसेस ऑफ वर्शिप को डेवलप करने के लिए, चाओ चैन रेन प्लेसेस ऑफ वर्शिप जो हैं उन्हें डेवलप करने के लिए 50 विलेजेस में 20 लाख रुपए ईच हर विलेज को मिलेंगे, राइट। तो मैदम मेफी एक एंसेस्टर वर्शिप फेस्टिवल है, ये एनुअली थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी को होता है, ये भी ध्यान रखिए, डेट भी याद रखिए, thirty first of January. Leopard census हुआ असम में, पहली बार लेपर्ड काउंट किए गए असम में। कहां पर? ये नॉर्थ कमरूप फॉरेस्ट डिवीजन ने लेपर्ड जो है उनको काउंट किए थे। और असम में अभी तक ये पता नहीं चल पाया है कि जो लेपर्ड्स हैं उनकी कितनी पॉपुलेशन है। तो ये लेपर्ड काउंट कहाँ पे होंगे? नॉर्थ कमरूप और गुवाहाटी, राइट। तो टोटल जो लेपर्ड्स हैं उनको काउंट किया गया पहली बार। असम से पहली women doctoral graduate English literature में कौन थी? तो याद रखिए इनका नाम था अपर्णा दत्ता महंता। इनकी डेथ हो गई, 75 इयर्स ओल्ड थी ये, और इन्होंने अपनी स्कूलिंग की थी सेंट मैरीज शिलोंग से, फिर सेंट मैरीज कॉलेज से ही ये ग्रेजुएट हुई। फिर इन्होंने British Council scholarship programme University of Leeds से इंग्लिश लिटरेचर में मास्टर किया, गुवाहाटी यूनिवर्सिटी से भी और यूनिवर्सिटी ऑफ लीड्स से। तो ये पहली वुमेन डॉक्टोरल ग्रेजुएट थी। इन्होंने डिब्रूगढ़ यूनिवर्सिटी से पीएचडी की थी 1982 में। टोक्यो ओलंपिक्स में जो ब्रॉन्ज मेडलिस्ट हैं लवलीना बोरगोहेन, इन्हें असम पुलिस में क्या पोजीशन मिला है? इन्हें डीएसपी का पोजीशन मिला है, डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस। और मैरी कॉम और विजेंद्र सिंह के बाद ये थर्ड इंडियन हैं जिन्हें ओलंपिक्स में मेडल मिला है। तो लवलीना बोरगोहेन को वन करोड़ रुपीस का प्राइज मनी भी मिला था और डीएसपी की पोजीशन भी मिली है। असम की सरकार ने एक एग्रीमेंट करा है कौन सी कंपनी के साथ? 2000 करोड़ रुपए का जॉइंट वेंचर लगाया जाएगा जिससे असम में डेयरी सेक्टर का विकास किया जा सके। इन्होंने नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के साथ एग्रीमेंट किया है। इनका टारगेट क्या है? इनका टारगेट ये है कि अगले सात सालों में असम में 10 लाख लीटर मिल्क का प्रोसेसिंग हमें करना है। 10 लाख लीटर मतलब 1 मिलियन लीटर ऑफ मिल्क हमें प्रोसेस करना है अगले सात सालों में।
और 4100 डेयरी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं जिनसे मिल्क लिया जाएगा, प्रोसेस किया जाएगा, पैकेज किया जाएगा और मार्केट किया जाएगा। इससे लगभग 1.75 लाख फार्मर्स जो डेयरी फार्मर हैं उनको फायदा होगा। Is that clear? इतना ही नहीं, 15,000 जो गिर काउज हैं वो भी असम में लाई जाएंगी टू इंश्योर कि फार्मर्स जो हैं उन्हें काफ़ी फायदा हो, क्योंकि ये गिर जो काउज होती हैं काफ़ी ज़्यादा दूध ये देती हैं। पहला कथक एक्सपोनेंट असम का कौन था? Assam state college of music के फाउंडर प्रिंसिपल भी थे। क्या नाम था इनका? तो इनकी हंड्रेड बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट की गई। इनका नाम था चारू बोरदोलोई। चारू बोरदोलोई। कथक डांस नॉर्थ इंडिया का डांस होता है कथक। इसको कथकली से कंफ्यूज मत करना, कथकली केरला का होता है, मैं कथक की बात कर रहा हूं। तो कथक डांस के बहुत बड़े विद्वान थे, कथक डांसर थे चारू बोरदोलोई। इन्हें नृत्य निपुण बोलते थे और हंड्रेड बर्थ एनिवर्सरी हमने इनकी सेलिब्रेट करी गुवाहाटी में रविंदर भवन में। Is that clear? आगे बढ़ते हैं। एक चीज और ध्यान रखिए, इनकी जो ऑटोबायोग्राफी है उसका नाम था my life and art divine. ये भी लॉन्च की गई थी। ये देखिए, my life and art divine. Asian Development Bank ये एक मिलियन का जो ग्रांट है ये दे रहा है। आपको बताना है कि स्किल यूनिवर्सिटी बन रही है असम में, एडीबी सपोर्ट करेगा इसे। इसमें कौन सा कंट्री टेक्निकल सपोर्ट और नॉलेज दे रहा है? तो याद रखिए इसमें जापान हेल्प कर रहा है। तो जो स्किल यूनिवर्सिटी बन रही है असम में, जापान उसमें पूरा अपना टेक्निकल नॉलेज असम को देगा। ठीक है, जापान की मदद से ये बन रही है। अभी अभी असम का कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जहां से जैकफ्रूट, जैकफ्रूट मतलब कटहल, और ग्रीन चिली हरी मिर्च ये एक्सपोर्ट की गई दुबई में। तो याद रखिए ये जैकफ्रूट और ग्रीन चिली जो है ये धुबरी से आता है। तो आंसर है धुबरी। और लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलोई एयरपोर्ट जो गुवाहाटी एयरपोर्ट है वहां से दुबई के लिए रवाना हुई ये ग्रीन चिली और जैकफ्रूट। इसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है लुलु ग्रुप। गल्फ कंट्रीज में इनको पॉपुलराइज करेगा और डिस्ट्रीब्यूट करेगा लुलु ग्रुप। लुलु ग्रुप किसका है? एम ए यूसुफ अली, एक केरला के बिजनेसमैन है, इनका है ये ग्रुप लुलु ग्रुप। असम का कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जो most forest fire prone district है इंडिया का? ये इंडिपेंडेंट स्टडी करवाया था फॉरेस्ट फायर के ऊपर काउंसिल ऑफ एनर्जी एनवायरनमेंट और वाटर सीईडब्ल्यू ने। पूरे इंडिया का सबसे ज्यादा फॉरेस्ट फायर प्रोन डिस्ट्रिक्ट है दीमा हसाओ। दीमा हसाओ डिस्ट्रिक्ट पूरे इंडिया का सबसे ज्यादा फॉरेस्ट फायर प्रोन डिस्ट्रिक्ट है, ध्यान रखिए। ये स्टडी अभी अभी हुई है बाय सीईडब्ल्यू।
अभी अभी पहला ग्रोसरी फुलफिलमेंट सेंटर असम में ओपन किया है कौन सी कंपनी ने? इसको पूरा ऑल वुमेन टीम रन करेगी, तो ये फ्लिपकार्ट ने लॉन्च किया है पहला ग्रोसरी फुलफिलमेंट सेंटर। तो कहां पे किया है? पलासबारी, पलासबारी गुवाहाटी में है, यहां पर किया है। असम से कौन पर्सन है जिन्होंने नया नेशनल रिकॉर्ड बनाया? 200 metre men's finals federation cup Kochi Calicut Kerala में हुआ था वहां पर। तो ये अमलान बोरगोहेन है और अमलान बोरगोहेन एक फुटबॉल प्लेयर थे पहले, अब ये स्प्रिंटर हैं। तो इन्होंने एक नया नेशनल रिकॉर्ड बनाया 200 मीटर की रेस में। असम का कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसको प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना को इंप्लीमेंट करने में पूरे इंडिया में सेकंड पोजीशन मिला है? तो पूरे इंडिया में नंबर वन था हिमाचल का, हिमाचल प्रदेश का Hamirpur district. Hamirpur district constituency है अनुराग ठाकुर की, जो हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर भी हैं और इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर भी हैं। पूरे इंडिया में सेकंड रहा काचर डिस्ट्रिक्ट प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना को लागू करने में। काचर डिस्ट्रिक्ट बराक वैली के जो तीन डिस्ट्रिक्ट हैं उनमें बहुत इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट है। From how many districts in Assam AFSPA has been completely withdrawn? Armed Forces Special Powers Act 1958 ये असम के कितने डिस्ट्रिक्ट से रिमूव कर ली गई है कंप्लीटली? तो कंप्लीटली विड्रॉ की गई है 23 डिस्ट्रिक्ट से और पार्शियली विड्रॉ की गई है वन डिस्ट्रिक्ट से, राइट। असम में आफ्सपा 1990 से थी, 1990। Hindustan paper corporation limited, Assam government ने एक्वायर कर ली है हिंदुस्तान पेपर कॉरपोरेशन लिमिटेड की दो dysfunctional paper mill for 375 crore. Is that clear? तो असम इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन ने बिड किया था और ये दो जो पेपर मिल है एक्वायर कर ली है। एक तो है नागांव में और एक है Cachar paper mill, Panchgram under Hailakandi district, इसका नाम है काचर पेपर मिल। और एक है नागांव में at Jogi road under Morigaon district. तो ये दो पेपर मिल एक्वायर कर ली है हिंदुस्तान पेपर कॉरपोरेशन ने। गरिमा हजारिका की डेथ हो गई, ये कौन से आर्ट फॉर्म से एसोसिएटेड थी? असम की क्लासिकल जो सतरिया डांस होता है, तो आंसर है डांस, और ये डांस है क्लासिकल डांस, सतरिया डांस। इनको संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड भी मिल चुका था, 83 इयर्स ओल्ड थी। इनफैक्ट ये ओडिसी और कथक भी अच्छा करती थी, लेकिन सतरिया में ये वन ऑफ द पायोनियर्स थी, सतरिया डांस जो होता है, राइट। तो इनका नाम क्या है? इनका नाम था गरिमा हजारिका।
असम 36 स्टेट बना जिसने one nation one ration card को इंप्लीमेंट किया। तो इंडिया में 28 प्लस 8 लिखेंगे हम, 28 स्टेट्स हैं और 8 यूनियन टेरिटरी हैं, तो टोटल लास्ट मतलब one nation one ration card को इंप्लीमेंट करने वाला लास्ट है स्टेट और union territory Assam. One nation one ration card कब लॉन्च हुआ था? ये लॉन्च हुआ था 2019 में, राइट। और इसका फायदा क्या है? नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट आया था 2013 में सितंबर में, तो उसको और ज़्यादा इजी बनाएगा नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट को one nation one ration card. अब आप इंडिया में कहीं पर भी है, आपका सेम राशन कार्ड एप्लीकेबल होगा, पहले ये नहीं होता था। और इसका फ़ायदा क्या होता है राशन कार्ड मिलने का? अगर राशन कार्ड आपके पास है तो आपको सब्सिडाइज्ड फूड ग्रेन्स मिलते हैं, तीन रुपये किलो चावल, दो रुपये किलो गेहूं, ऐसे। कितना मिलता है आपको यह डिपेंड करता है आप अंत्योदय कैटेगरी में आते हैं या आप पीएचएच कैटेगरी में आते हैं, प्रायोरिटी हाउस होल्ड। अगर आप प्रायोरिटी हाउस होल्ड में आते हैं तो आपको मिलेगा पाँच किलो पर person per month subsidise food grain. अगर आप अंत्योदय कैटेगरी में आते हैं तो आपको मिलेगा thirty five K G per family per month. ये पर फैमिली है और ये पर पर्सन है। Five K G per person per month PHH category में मिलता है और अंत्योदय कैटेगरी में मिलता है thirty five K G per person per family per month. ये अंत्योदय कैटेगरी पर फैमिली है और पीएचएच जो है पर पर्सन है। असम के गवर्नर जगदीश मुखी ने एक नई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का जो प्रपोजल था अप्रूव कर दिया, Barak Bhuban wild life sanctuary. आपको बताना है भारत में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट कब पास हुआ था? Wild life protection act pass हुआ था 1972 में। तो सेक्शन 35 इस एक्ट का, उसके तहत नई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाई गई है। बराक वैली में बनी है ये, बराक भुवन नाम है इसका। क्या ये बराक वैली में पहली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है? नहीं, दूसरी है। पहली है बोरेल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और दूसरी है Barak Bhuban wild life sanctuary. ये बराक रिवर और सोनाई रिवर के बीच में आएगी। यहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स हैं जैसे hoolock gibbon, Phayre's leaf monkey, Assamese macaque, pig tailed macaque, king cobra वगैरह, ये सब यहाँ पे पाए जाएंगे। तो तीन डिस्ट्रिक्ट कौन से हैं यहाँ पे? कैचार, हेलाकंडी और करीमगंज, जो बराक वैली में आते हैं, राइट। तो बराक रिवर है और सोनाई रिवर, उन दोनों के बीच में होगी ये। वैसे मैंने आपको जो एनिमल्स बताए ये भी इंपॉर्टेंट हैं। हुलोक गिबन, हुलोक गिबन कहाँ का स्टेट एनिमल है? अरुणाचल प्रदेश। पहले अरुणाचल प्रदेश का स्टेट एनिमल मिथुन था, लेकिन आज से तीन साल पहले चेंज करके हुलोक गिबन कर दिया था। और एक एनिमल और मिलता है यहाँ पे, फेरेज लीफ मंकी, ये त्रिपुरा का स्टेट एनिमल है, इसको बोलते हैं फेरेज लंगूर या फेरेज लीफ मंकी। स्वनिर्भर नारी इनिशिएटिव स्टार्ट हुआ है असम में, इसमें कितने हैंड वोवन आइटम्स कवर किए गए हैं? स्वनिर्भर नारी में जो सरकार है वो जो हैंडलूम वीवर हैं उनसे डायरेक्टली हैंड हैंडीक्राफ्ट खरीदेंगी, कोई मिडलमैन इन्वॉल्व नहीं होगा। तो इसमें 31 आइटम्स हैं जो कवर किए गए हैं। Is that clear? इससे वुमेन की जो इनकम है वीवर्स की वो बढ़ेगी।
असम गवर्नमेंट ने नामसाई डिक्लेरेशन साइन करा है कौन से स्टेट के साथ? नामसाई डिक्लेरेशन जो साइन हुआ है 123 विलेजेस हैं जो डिस्प्यूटेड हैं, इन इनको सॉल्व करने के लिए साइन हुआ था डिस्प्यूट को अरुणाचल प्रदेश के साथ Namsai declaration. Is that clear? और नामसाई जो प्लेस है वो अरुणाचल प्रदेश में है। अभी अभी असम पुलिस को प्रेसिडेंट्स कलर दिया, ये एक सेरेमोनियल फंक्शन हुआ था नेहरू स्टेडियम गुवाहाटी में, तो किसने दिया? तो ये दिया अमित शाह ने। ये हमारे होम होम अफेयर मिनिस्टर भी हैं, यानी होम मिनिस्टर, और ये हमारे कोऑपरेटिव्स के मिनिस्टर भी हैं। तो इन्होंने प्रेसिडेंट्स कलर्स दिया था असम पुलिस को। और असम पुलिस ने जो इलीगल स्मगलिंग होती है बीटल नट्स की, वुड की, कोल की, उसको रोकने के लिए काफ़ी अच्छा काम किया है। और armed forces special power act भी अब 23 डिस्ट्रिक्ट से कंप्लीटली रिमूव कर दिया। This is all because of the effort of Assam police. तो जो प्रेसिडेंट्स कलर होता है ये बहुत बड़ा ऑनर होता है एक एक यूनिट के लिए, सबसे बड़ा अवार्ड होता है इनफैक्ट ये। और असम पुलिस इंडिया में टेंथ स्टेट पुलिस है जिसे ये ऑनर मिला है। अभी अभी कौन सी कंपनी ने असम पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी के साथ पार्टनरशिप करी है सोलर पावर प्रोजेक्ट्स उनको डेवलप करने के लिए असम में? तो ये सरकारी कंपनी है, इसका नाम है NLC India limited. NLC India limited और असम पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी दोनों मिलकर सोलर पावर प्रोजेक्ट्स जो हैं उनको असम में डेवलप करेगी। अभी अभी गुवाहाटी हाईकोर्ट का नया चीफ जस्टिस कौन बना है? इनको चीफ जस्टिस जो होता है उनको गवर्नर शपथ दिलवाता है हाई कोर्ट के जज को, तो शपथ दिलवाई जगदीश मुखी ने। इनका नाम है रश्मिन छाया, रश्मिन मनहर भाई छाया। ये असम के high court, Guwahati high court के नए चीफ जस्टिस बने हैं। और एक हाई कोर्ट का जज जो होता है उसकी रिटायरमेंट एज 62 होती है, सुप्रीम कोर्ट के जज की रिटायरमेंट एज 65 होती है। Is that clear? In fact Assam के एक पर्सन है जिनका नाम है उज्जवल भुयन। ये कौन से हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बने हैं? तेलंगाना हाई कोर्ट। ये भी पूछ सकते हैं। उज्जवल भुयान ये असम से हैं, ये तेलंगाना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बने हैं। और इंडिया में और भी नए चीफ जस्टिस बने हैं डिफरेंट कोर्ट्स के, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि मैं सिर्फ assam current affairs पढ़ा रहा हूं, तो मैं असम पे फोकस करूंगा। असम में कितने विलेजेस हैं जो open defecation free ODF plus status जिन्हें मिला है? ओडीएफ और ओडीएफ प्लस में क्या फर्क होता है? ओडीएफ मतलब होता है जब कोई भी ओपन में डिफिकेट नहीं करता, खुले में शौच मुक्त। और ओडीएफ प्लस होता है जब कोई ओपन में डिफिकेशन ना करे वो भी, और साथ में जितने भी टॉयलेट्स हैं उस पर्टिकुलर प्लेस में वो सारे एकदम वेल फंक्शनिंग हो, हाइजीनिक हो, तो उसको ओडीएफ प्लस बोलते हैं।
तो पूरे इंडिया में तेलंगाना नंबर वन है, असम बहुत पीछे है। असम में सिर्फ 0.07% विलेजेस हैं जो ओडीएफ प्लस स्टेटस जिन्हें मिला है स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के तहत। तो यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ, तेलंगाना में आप देख सकते हैं 96.74, ऑलमोस्ट 97% विलेजेस ओडीएफ प्लस हैं और असम एटीन्थ पोजीशन पे है, यहाँ पे सिर्फ 0.07% विलेजेस ओडीएफ प्लस हैं। अभी अभी जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है उसको किस राज्य ने कितना अच्छा इंप्लीमेंट किया उसकी रैंकिंग आई है, तो उसमें असम की रैंक क्या है, इसको टॉप किया ओडिशा ने, ओडिशा नंबर वन है बड़े राज्यों में, और दूसरे नंबर पे है यूपी, तीसरे नंबर पे है आन, तीसरे नंबर पे है आंध्र प्रदेश। तो इसमें ये पहली बार है कि स्टेट रैंकिंग आई है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के लिए, और असम की रैंक है इसमें seventh in the special category states. Assam को स्पेशल स्टेट्स कैटेगरी में रखा है और उसमें सेवंथ नंबर पे असम है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें ओडिशा नंबर वन है, यूपी और आंध्रा नंबर दो और नंबर तीन पे है, राइट। और ये असम जो है उसको स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स में रखा है, इसमें त्रिपुरा नंबर वन है और असम सेवंथ नंबर पे है। असम का इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट लेटेस्ट कितना है पर थाउजेंड लाइव बर्थ, यानी असम में अगर एक हज़ार बच्चे जन्म लेते हैं तो उनमें से डेथ कितनों की होती है, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट बोलते हैं उसे। असम का हाईएस्ट इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है among all the eight north eastern states और वो है thirty six, thirty six. Is that clear? तो ये आपको ध्यान रखना है कि असम का जो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है वो कितना है। तो ये सबसे ज़्यादा इंडिया में मध्य प्रदेश का है 43 और नॉर्थ ईस्ट में असम का सबसे ज़्यादा है 36। अभी अभी एक एम्बुलेंस सर्विस स्टार्ट की गई for sick and injured cows, ये असम के कौन से डिस्ट्रिक्ट में स्टार्ट की गई? पहली बार एक डेडिकेटेड एम्बुलेंस काउज के लिए ये असम के डिब्रूगढ़ में स्टार्ट हुई है, डिब्रूगढ़ में स्टार्ट हुई है। गोपाल गौशाला की हेल्प से ये स्टार्ट हुई है। इनमें से किसने 1971 लिबरेशन वॉर ऑफ बांग्लादेश जो हुई थी पाकिस्तान के खिलाफ, उसमें 300 से ज्यादा जो वॉर वेटरन्स हैं उनको सम्मानित किया जो असम असम में अभी अभी ये राजनाथ सिंह ने किया, जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है लखनऊ। तो गुवाहाटी में फेलिसिटेशन सेरेमनी हुआ था जिसमें वुमेन लिबरेशन फाइटर, वीर नारी वगैरह इन सबको सम्मानित किया गया था। अभी अभी बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया का प्रेसिडेंट फिर से कौन बन गया चार साल के लिए? ये है असम के मुख्यमंत्री हेमंता बिश्वा शर्मा। ये बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट हैं और ये 2017 में बने थे और अब दोबारा ये चार साल के लिए अपॉइंट किए गए हैं।
यूनियन मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल ने इनॉग्रेट करा construction works of the first sports university of Assam. जो असम में पहली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी बन रही है उसका क्या नाम है? श्री श्री अनिरुद्ध देव स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी। ये कहां पे बनेगी? तो ये डिब्रूगढ़ में बनेगी, अपर असम के डिब्रूगढ़ में ये बनेगी। इसका नाम जो माउमोरिया सतरिया कम्युनिटी के ग्रेट सेंट हैं श्री श्री अनिरुद्ध देव, उनके नाम पे रखा गया है। क्या ये नॉर्थ ईस्ट की पहली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी है? नहीं। नेशनल स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी जो है वो इम्फाल में है। नेशनल स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी इम्फाल में है, तो असम में बनेगी जो वो डिब्रूगढ़ में बनेगी। असम राइफल्स का ट्वेंटियथ इंस्पेक्टर जनरल कौन बना है ऑफ असम राइफल्स नॉर्थ? इनका नाम है major general Vikas Lakhera. Major general Vikas Lakhera. Assam police में पहली वुमेन कौन है जो इंस्पेक्टर जनरल की रैंक तक पहुंची? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनका नाम है वायलेट बरुआ। वायलेट बरुआ, इन्हें president's police medal for distinguished service भी मिला था। अभी अभी असम में जो टी गार्डन वर्कर है उनका डेली वेज अमाउंट कितना बढ़ा दिया है सरकार ने? तो वो सत्ताईस रुपए से इंक्रीज करा है। हिमंता बिस्वा शर्मा ने अनाउंस किया था, सत्ताईस रुपए से इंक्रीज किया गया। तो ब्रह्मपुत्रा वैली में दो सौ बत्तीस रुपए मिलेंगे उन्हें पर डे, और बराक वैली में दो सौ दस रुपए मिलेंगे पर डे। पूरे इंडिया में सबसे ज्यादा जो टी है वो असम में प्रोड्यूस होती है। दो हज़ार इक्कीस में असम में 667.73 मिलियन केजी टी प्रोड्यूस हुई थी, इंडिया में सबसे ज्यादा। तेजपुर यूनिवर्सिटी गुवाहाटी, इन इसको ए प्लस ग्रेड मिला है national assessment and accreditation council के द्वारा, एनएएसी के द्वारा। यह university among the top seven percent है higher education institutions of India में, तो इसे क्या मिला है? ए प्लस ग्रेड एनएएसी के द्वारा मिला है। अभी अभी असम की सरकार ने पहला ड्रोन स्कूल नॉर्थ ईस्ट का कहाँ पे सेटअप किया है, किस सिटी में? पूरे असम का ही नहीं, पूरे नॉर्थ ईस्ट का पहला ड्रोन स्कूल गुवाहाटी में सेटअप किया है। किसने किया है? एक एडटेक कंपनी है एड्यूरेड, उसने असम इलेक्ट्रॉनिक्स डेवलपमेंट कॉरपोरेशन यानी एमट्रॉन के साथ मिलकर ये सेटअप किया है। Is that clear? ये पहला ड्रोन स्कूल होगा जो असम में बना है। टेक सिटी गुवाहाटी में ये सेटअप किया गया है और इसका जो फ्लाइंग ग्राउंड होगा वो असम फॉरेस्ट स्कूल जो कि जलुकबरी में है वहां पर सेटअप किया गया है। अभी अभी असम की एक खिलाड़ी हैं नयन मोनी सैकिया, ये गोलाघाट से हैं। इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है कॉमनवेल्थ गेम्स में। किस स्पोर्ट में? इन्होंने जो मेडल जीता है वो लॉन बॉल्स में जीता है। पहली बार इंडिया ने लॉन बॉल्स में गोल्ड मेडल जीता है, ये उस टीम का पार्ट थी। इसमें लवली चौबे, पिंकी, नयन मोनी सैकिया और रूपा रानी टर्की चार खिलाड़ी थे। इन्होंने साउथ अफ्रीका को फाइनल में हराकर हिस्टोरिक गोल्ड मेडल जीता है। कॉमनवेल्थ गेम्स जो है बर्मिंघम में हुए इस बार, और बर्मिंघम इंग्लैंड में है। इनका जो मैस्कॉट था वो था एक बुल जिसका नाम है पेरी, ये था मैस्कॉट। और मेडल टैली में ऑस्ट्रेलिया ने टॉप किया और इंडिया जो है वो फोर्थ पोजीशन पे रहा। Food safety and standard authority of India ने स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स दिया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, चौथी बार दिया है। इसमें असम का रैंक क्या है बड़े बड़े राज्यों में। तो वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे मनाया गया था अभी अभी, उस उस दिन ये रिलीज हुआ था। और बड़े जो वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे वैसे सात जून सात जून 2019 को पहली बार मनाया गया था, तो हर साल सात जून को मनाया जाता है। तो असम का जो रैंक है वो फोर्टीन था। और इसमें टॉप किसने किया है? तमिलनाडु ने टॉप किया है इसमें बड़े स्टेट्स में तमिलनाडु ने टॉप किया है, और गोवा ने टॉप किया है छोटे स्टेट्स में, और जम्मू कश्मीर ने टॉप किया है यूनियन टेरिटरीज में। असम का स्टेट एनर्जी और क्लाइमेट इंडेक्स में क्या रैंक है जो नीति आयोग ने दिया है? ये पहली बार इंडेक्स आया है। इसमें जो डिफरेंट स्टेट्स हैं इंडिया के जो एफर्ट कर रहे हैं to move from traditional sources of energy to renewable energy, उनके एफर्ट्स को रैंक किया गया है। तो इसमें जो रैंक है असम का वो टेंथ है, तो आंसर है ऑप्शन ए। ठीक है, state energy and climate index. इसमें नंबर वन परफॉर्मर रहा गुजरात, और छोटे राज्यों में गोवा जो है वो नंबर वन परफॉर्मर रहे। यहाँ पे आप देख सकते हैं गुजरात ने परफॉर्म किया सबसे अच्छा बड़े स्टेट्स में, गोवा ने किया छोटे स्टेट में, और यूनियन टेरिटरीज में चंडीगढ़ का परफॉर्मेंस बेस्ट था। असम की गवर्नमेंट इनमें से किसके साथ मिलकर नाइन सेंट्रलाइज्ड किचन बना रही है जिससे स्टूडेंट्स को न्यूट्रिशनल मील न्यूट्रिशियस मील दी जा सके। तो असम की जो गवर्नमेंट है उन्होंने अक्षय पात्रा फाउंडेशन के साथ पार्टनरशिप करी है for nine centralised kitchens in the state to ensure nutritious meals for everyone. अभी अभी नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल हुआ था, इसका सेकेंड एडिशन, तो ये आपको बताना है इस बार कौन से कंट्री में हुआ था। ये बैंकॉक थाईलैंड में हुआ था। थाईलैंड की कैपिटल बैंकॉक में सेकेंड नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल हुआ था, ध्यान रखिए। इंडिया की जो एम्बेसडर है थाईलैंड में सुचित्रा दुरई, उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया था और उन्होंने काफ़ी तारीफ की थी इसकी। जो पहला नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल है फरवरी 2019 में हुआ था। असम यूथ ओलंपिक्स में जो मेडल टैली है उसको किसने टॉप किया? पहली बार असम यूथ ओलंपिक्स हुए थे तो उसमें जो गुवाहाटी की टीम थी उसने मेडल टैली में टॉप किया था। तो आंसर है गुवाहाटी स्पोर्ट्स डिस्ट्रिक्ट टीम, इन्होंने टॉप किया था, याद रखिए। टोटल इन्होंने 219 मेडल जीते गुवाहाटी की टीम ने, और इनमें 74 गोल्ड, 75 सिल्वर और 70 ब्रॉन्ज मेडल थे। टोटल 219 मेडल इन्होंने जीते।
सेकंड नंबर पे रहा था Sivasagar sports district team. Assam के फेमस ऑथर अतुल नंद गोस्वामी की डेथ हो गई। इन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था किस साल में? साहित्य अकेडमी अवार्ड 24 लैंग्वेजेस के लिए दिया जाता है। इनमें 22 लैंग्वेजेस तो वो हैं जो हमारे एट स्केड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में है। इसके अलावा दो लैंग्वेजेस और हैं, एक तो इंग्लिश और एक राजस्थानी, तो टोटल 24। इन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था इन द ईयर 2006। अपनी कौन सी किताब के लिए मिला था? किताब का नाम है स्नेह जोरीर गोंथी। ये इनकी किताब का नाम था, स्नेह जोरीर गोंथी। अमृत कुमार, अमित कुमार तालुकदार असम से हैं। इन्हें मिस्टर यूनिवर्स में दो मेडल मिले हैं। आपको बताना है ये इवेंट कहां पर हुआ था। ये इवेंट थाईलैंड की कैपिटल बैंकॉक में हुआ था। ये डेंटिस्ट हैं, एक 29 इयर्स ओल्ड हैं, अपना क्लिनिक चलाते हैं गुवाहाटी में, नारेंगी एरिया में, और वर्ल्ड फिटनेस फेडरेशन ने ये करवाया था मिस्टर यूनिवर्स का competition. Assam state transport corporation ने अपनी online bus e ticketing service start करी है। ये सर्विस सबसे पहले कमरूप मेट्रोपॉलिटन जो एरिया है वहां पर लॉन्च की गई है और सोनितपुर में लॉन्च की गई है। क्लियर? तो असम स्टेट ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन ने कमरूप और सोनितपुर में ई टिकटिंग सेवा शुरू करी है। असम की जो सरकार है वो एक national centre for disease control setup कर रही है। कहां पर? National centre for disease control ये रानी जो जगह है वहां कमरूप मेट्रोपॉलिटन में, तो आंसर है कमरूप मेट्रोपॉलिटन। अभी अभी असम में लालपुल नाम की जगह है, वहां पे 25 मेगावाट का सोलर पावर प्रोजेक्ट लगाया गया है। ये कहां पर है? ये असम के उदलगुरी डिस्ट्रिक्ट में आता है, उदलगुरी डिस्ट्रिक्ट। और हमारा, हमारा जो एम है वो कितना है? हमें 500 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी बनानी है 2030 तक। तो असम के चीफ मिनिस्टर जो हैं हिमंता बिस्वा शर्मा, उन्होंने इनॉग्रेट करा एक और सोलर पावर प्लांट 25 मेगावाट का। ये भालुक घाटा नाम की जगह है कमरूप में, वहां पे सेटअप किया गया है। इसको सेटअप किया है Assam power distribution company limited और अज्योर पावर ने। असम कैबिनेट ने अप्रूव करा है कितने कमांडो बटालियन बनेंगे असम में। Commando battalion in the state police कितने डिस्ट्रिक्ट में बनेंगे? तो कमांडो बटालियन जो है वो 5 डिस्ट्रिक्ट में बनेंगे, हैलाकंडी, कार्बी आंगलोंग, शिवसागर, विश्वनाथ और तिनसुकिया। तो आंसर है 5। उसके अलावा एक असम में एक कैंपस बनेगा नेशनल फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी का, ये भी ध्यान रखिए, ठीक है।
असम की क्या रैंक है in the highest bamboo bearing area in India? India state of forest report 2021 के मुताबिक, जो 2022 में रिलीज हुई थी, बैम्बू बियरिंग एरिया के मामले में असम कौन से नंबर पे है इंडिया में? तो असम फिफ्थ नंबर पे है इंडिया में बैम्बू बियरिंग एरिया में। नंबर वन पे है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में 1.84 मिलियन हेक्टेयर एरिया पर बैम्बू है। अरुणाचल प्रदेश दूसरे नंबर पे है, महाराष्ट्र तीसरे नंबर पे है, उड़ीसा चौथे नंबर पे है और असम पांचवें नंबर पे है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि असम में जो टोटल फॉरेस्ट कवर है वो कितना है। इंडिया में सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट कवर कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है। ठीक है, असम में यही क्वेश्चन है अगला कि असम में कितना एरिया है जो फॉरेस्ट कवर के अंडर है according to India state of forest report. तो असम में 36.09% एरिया फॉरेस्ट कवर है। क्या ये सफिशिएंट है? यस, 33.33% होना चाहिए, ये मैंडेटरी होता है, ये ऑप्टिमम होता है। असम में 33.33 से ज़्यादा है, 36.09। अगर आपसे पूछें इंडिया में सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट कवर कहाँ पे है, तो आंसर है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में जो फॉरेस्ट कवर है वो सबसे ज़्यादा है, लेकिन परसेंटेज वाइज अगर बात करें तो मिजोरम, मिजोरम में 84.53% एरिया फॉरेस्ट है। ठीक है, तो मध्य प्रदेश के बाद फॉरेस्ट कवर सबसे ज्यादा अरुणाचल प्रदेश में है और परसेंटेज के हिसाब से भी अरुणाचल प्रदेश दूसरे नंबर पे है। अरुणाचल प्रदेश में 79% एरिया फॉरेस्ट है। तो ये देख के करना मार्क, आपसे फॉरेस्ट कवर पूछ रहे हैं या परसेंटेज फॉरेस्ट कवर पूछ रहे हैं, उस हिसाब से आंसर करना। फॉरेस्ट कवर पूछ रहे हैं तो मध्य प्रदेश नंबर वन है और परसेंटेज पूछ रहे हैं तो मिजोरम नंबर वन है। अभी अभी नीति आयोग ने इंडिया इनोवेशन इंडेक्स दिया है, तो इसमें यह बताया है इंडिया अपने 0.7% सिर्फ जीडीपी का खर्चा करता है रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे। तो इनोवेशन इंडेक्स में टॉप किसने किया है? कर्नाटका ने टॉप किया है बड़े राज्यों में, मणिपुर ने टॉप किया है छोटे राज्यों में, और यूनियन टेरिटरीज में चंडीगढ़ ने टॉप किया है। असम का रैंक क्या है इसमें? असम का रैंक है नाइन्थ, तो आंसर है option B. India innovation index में आप देख सकते हैं, और यहाँ पे कर्नाटका नंबर वन है और असम जो है वो नाइन्थ नंबर पे है। छोटे राज्यों में असम को रखा है तो नाइन्थ नंबर पे है, मणिपुर नंबर वन है छोटे राज्यों में, नॉर्थ ईस्ट और हिली स्टेट्स में, और यूनियन टेरिटरीज में चंडीगढ़ नंबर वन है। अभी अभी थर्ड नेशनल वाटर अवार्ड्स दिए, तो इसमें नॉर्थ ईस्ट में बेस्ट डिस्ट्रिक्ट कैटेगरी में असम के किस डिस्ट्रिक्ट को अवार्ड मिला है? वाटर मैनेजमेंट में, वाटर कंजर्वेशन में। थर्ड नेशनल वाटर अवार्ड्स राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने दिए थे और इसमें यूपी ने परफॉर्म किया है सबसे अच्छा पूरे इंडिया में, followed by Rajasthan and then Tamil Nadu. Best district अगर मैं बात करूं नॉर्थ ईस्ट में बेस्ट डिस्ट्रिक्ट है गोलपारा, तो नंबर वन पे रहा गोलपारा पूरे नॉर्थ ईस्ट में। और सियांग, सियांग जो है अरुणाचल प्रदेश में, ये नंबर दो पे रहा।
Hundred and thirty first Durand Cup football tournament Assam में होगा। तो आपको बताना है कि असम के अलावा किस और स्टेट में होगा, मतलब दो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट में होगा पहली बार डूरंड कप। एक तो असम है और दूसरा कौन सा है? तो याद रखिए जो दूसरा है वो है मणिपुर, इम्फाल। गुवाहाटी में होगा और इम्फाल में होगा हंड्रेड एंड थर्टी फर्स्ट Durand Cup. और डूरंड कप सबसे पुराना फुटबॉल टूर्नामेंट है एशिया का, एशिया का सबसे पुराना। कहां पे होगा? गुवाहाटी में होगा इंदिरा गांधी एथलेटिक स्टेडियम में, और इम्फाल में होगा खुमान लंपक स्टेडियम में, खुमान लंपक स्टेडियम। इसके अलावा कुछ मैचेस वेस्ट बंगाल में भी होंगे। एक किशोर भारती क्रीड़ांगन कोलकाता में है और एक नैहाटी स्टेडियम नॉर्थ 24 परगना, वहां पे भी कुछ मैचेस होंगे। बट नॉर्थ ईस्ट की बात अगर करें तो सिर्फ मणिपुर और असम में होगा। असम के जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने chief minister institutional plantation programme को लॉन्च करा है एज अ पार्ट ऑफ आज़ादी का अमृत महोत्सव। तो असम की सरकार का लक्ष्य ये है कि 80,000 गवर्नमेंट ऑफिसेज में पेड़ लगाए जाएंगे, ठीक है। और हर गवर्नमेंट एम्प्लॉय को 75 अमृत वृक्ष लगाने हैं हर गवर्नमेंट ऑफिस में, ये टारगेट उन्हें दिया गया था। अभी अभी Hajipara health and wellness centre, ये पहला सेंटर है नॉर्थ ईस्ट का जिसे क्वालिटी सर्टिफिकेट मिला है national quality assurance standard programme के तहत। आपको बताना है ये असम में कहां पर है हाजीपारा। तो हाजीपारा जो है ये बारपेटा डिस्ट्रिक्ट में आता है। यहाँ का जो हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर है उसने 89% स्कोर किया, जो कि असम में सबसे ज्यादा है। अभी अभी असम में कौन व्यक्ति हैं जिन्हें covering climate now journalism award मिला है for exceptional coverage of climate related news? इनका नाम है चंद्रानी सिन्हा। चंद्रानी सिन्हा ये क्लाइमेट चेंज और एनवायरनमेंट रिलेटेड टॉपिक जो है वो कवर करती हैं और इन्होंने एक वीडियो डॉक्यूमेंट्री बनाई है जिसका नाम है the laments of Brahmaputra. The laments of Brahmaputra. Assam को जो स्टार्टअप्स को सपोर्ट करने में स्टेट्स की रैंकिंग हुई है, थर्ड एडिशन आया है इसका भी अभी भारत सरकार का, इसमें असम को किस कैटेगरी में रखा है? असम को लीडर कैटेगरी में रखा है, तो आंसर है लीडर। और इसमें बेस्ट परफॉर्मर है गुजरात और कर्नाटका, ये सबसे टॉप कैटेगरी है। फिर टॉप परफॉर्मर में है केरला, महाराष्ट्र, उड़ीसा और तेलंगाना। फिर लीडर है, उसके नीचे है एस्पायरिंग लीडर और फिर है एमर्जिंग स्टार्टअप इकोसिस्टम। तो असम को लीडर कैटेगरी में रखा है।
नॉर्थ ईस्ट और हिल डिस्ट्रिक्ट्स में जो नेस्दा रैंकिंग है, national e governance service delivery assessment ranking, उसमें असम का क्या रैंक है? याद रखिए जम्मू कश्मीर ने यूनियन टेरिटरीज में टॉप किया है ई गवर्नेंस सर्विस डिलीवरी में। नॉर्थ ईस्ट और हिल स्टेट्स की कैटेगरी में असम थर्ड नंबर पे है, ठीक है, असम थर्ड नंबर पे है। और यहाँ पे आपको रैंकिंग दिखा देता हूं मैं। तो इसमें मैं आपको जो सर्विस पोर्टल है उनकी बात करूंगा आपसे। सर्विस पोर्टल की अगर मैं बात करूं, देखो अब इसमें दो रैंकिंग है, एक तो है पोर्टल, सिर्फ पोर्टल, और एक है सर्विस पोर्टल, और दोनों अलग अलग हैं, दोनों में कंफ्यूज मत होना, ठीक है। पहले जो मैं आपको बता रहा हूं वो सर्विस पोर्टल वाली बता रहा हूं। सर्विस पोर्टल में जो नॉर्थ ईस्ट और हिली स्टेट्स हैं उनमें मेघालय ने टॉप किया है और असम थर्ड है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया थर्ड, इस क्वेश्चन का आंसर हो गया थर्ड। लेकिन अगर सिर्फ पोर्टल की रैंक पूछे, सर्विस पोर्टल नहीं सिर्फ पोर्टल, तो फिर आंसर चेंज हो जाएगा। क्लियर? तो फिर आंसर चेंज हो जाएगा। तो जो नेस्दा रैंकिंग है सिर्फ पोर्टल्स की, उसमें असम की क्या रैंक है, राइट? तो उसमें भी असम थर्ड है, और उसमें फर्स्ट है नागालैंड नॉर्थ ईस्ट और हिली स्टेट में, दूसरे नंबर पे मेघालय, तीसरे नंबर पे असम। तो दोनों में थर्ड है, तो कोई फर्क नहीं पड़ता आपसे पोर्टल पूछ रहे हैं या सर्विस पोर्टल पूछ रहे हैं, ठीक है। असम से कौन महिला है जिन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है असमीज लैंग्वेज के लिए? तो याद रखिए असम से ये अवार्ड दिया गया है अनुराधा शर्मा पुजारी को। अनुराधा शर्मा पुजारी को मिला है ये अवार्ड। और एक अवार्ड साहित्य अकेडमी युवा पुरस्कार असमीज के लिए मिला है अभिजीत बोरा को, और बाल साहित्य पुरस्कार बच्चों को मिलता है, मतलब जो बच्चों मतलब बच्चों की किताबें जो लिखते हैं उन्हें मिलता है, तो ये मिला है मृणाल चंद्र कालिता को असमीज के लिए। अभी अभी असम में एक न्यूज़पेपर छपता है, आगरा दूत ग्रुप ऑफ न्यूज़पेपर्स, इन्होंने अपना गोल्डन जुबली मनाया, राइट। तो इनका एक न्यूज़पेपर आता है दैनिक अग्रदूत, जो 1995 में स्टार्ट हुआ था। ये बाई वीकली है अग्रदूत न्यूज़पेपर, बाई वीकली मतलब हफ्ते में दो दिन छपता है ये। और किसने इनॉग्रेट करी इनकी गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन? तो ये करी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। अभी अभी असम गवर्नमेंट ने एक एमओयू साइन करा है, इनमें से किसके साथ? For oil palm plantation and oil mill in Assam. तो असम की सरकार ने ये एग्रीमेंट जो करा है अभी अभी, वो रुचि सोया के साथ करा है, जो पतंजलि की कंपनी है, राइट। तो आंसर है Patanjali foods limited, Ruchi soya industries limited के साथ किया है। ये ऑयल पाम प्लांटेशन और ऑयल मिल में म्यूचुअली कोलैबोरेट करेंगे। Oil palm cultivation seven districts में करेगा रुचि सोया।
असम को ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो रैंकिंग है, बिजनेस रिफॉर्म्स एक्शन प्लान, उनमें किस कैटेगरी में रखा गया है? तो याद रखिए असम को एक एस्पायरर की कैटेगरी में रखा गया है। तो आंसर है एस्पायरर। एस्पायरर हैं असम, छत्तीसगढ़, गोवा, झारखंड, केरला और राजस्थान और वेस्ट बंगाल। तो ये जो रैंकिंग है business reforms action plan ranking, इसमें अलग अलग कैटेगरी बनाई हुई है। जो सबसे अच्छी कैटेगरी है वो है टॉप अचीवर। टॉप अचीवर में सेवन स्टेट्स हैं, आंध्रा, गुजरात, हरियाणा, कर्नाटका, पंजाब, तेलंगाना और तमिलनाडु, ये है टॉप अचीवर्स। फिर है अचीवर। अचीवर में हिमाचल, उत्तर प्रदेश, ओडिशा, मध्य प्रदेश रखे गए हैं। फिर है एमर्जिंग बिजनेस इकोसिस्टम, जिनमें छह स्टेट हैं, मणिपुर, मेघालय, नागालैंड, त्रिपुरा, पुदुचेरी और जम्मू कश्मीर। और फिर है एस्पायरर। एस्पायरर कैटेगरी में सेवन स्टेट्स हैं, उनमें से एक है Assam. Sports journalism in Assam, उन्होंने अपनी कौन सी एनिवर्सरी सेलिब्रेट करी है अभी अभी? तो इन्होंने हंड्रेड ईयर्स सेलिब्रेट करे हैं। ठीक है, असम में जो पहला स्पोर्ट्स न्यूज आया था वो असोमिया के नाम से आया था एक जुलाई 1923 को। शिवसागर डिस्ट्रिक्ट में तीन दिन का एक कंपटीशन था, वो कवर किया था इन्होंने एक जुलाई 1923 को। तो स्पोर्ट्स जर्नलिज्म जो है उसको सौ साल पूरे हो गए हैं असम में। Is that clear? और असम में एक मैगजीन है, फर्स्ट न्यूज मैगजीन, वो कौन सी थी? वो थी अरुणोदय। अरुणोदय पहली न्यूज मैगजीन थी, 1846 में ये छपनी स्टार्ट हुई थी। असम से तीन लोग हैं जिन्होंने यूपीएससी एग्जाम क्लियर किया है, शिल्पा खानीकर, आयुषी कलवर और देवज्योति बर्मन। शिल्पा खानीकर की रैंक 506, आयुषी और देवज्योति की 618 और 639 रेस्पेक्टिवली। एंड नदी, नदी मतलब natural allies in development and interdependence. नदी का जो थर्ड समिट हुआ था वो कहाँ हुआ था? तो वो 28 और 29 मई को असम के गुवाहाटी में हुआ था। तो आंसर है गुवाहाटी। नदी मतलब natural allies in development and interdependence, ये शिलोंग बेस्ड एक थिंक टैंक है, तो इन्होंने सबमिट कराया था ये नदी समिट। इसको जो ये ऑर्गेनाइजेशन है एशियन कन्फ्लुएंस, एशियन कन्फ्लुएंस नाम का एक थिंक टैंक है शिलोंग बेस्ड, उन्होंने करवाया था नदी सम्मेलन। किसके साथ मिलकर? हमारी एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री के साथ मिलकर। इंटरनेशनल टी डे ये कब मनाया गया? इंटरनेशनल टी डे 21 मई को मनाया जाता है और इंटरनेशनल टी डे एफएओ के द्वारा जो है वो मनाया जाता है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने प्रपोज किया था 2015 में कि इस दिन मनाया जाए, लेकिन इंडिया में इंटरनेशनल टी डे 2005 में मनाया गया था। यूनाइटेड नेशंस ने 2015 में स्टार्ट किया था, लेकिन इंडिया में 2005 से ही ये मनाया जा रहा है।
असम की क्या रैंक है इंडिया स्किल्स नेशनल कंपटीशन में? इसमें मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट और एंटरप्रेन्योरशिप ने करवाया था ये, तो इसमें असम ट्वेंटियथ नंबर पे रहा। असम को सिर्फ एक सिल्वर मेडल मिला, इसको टॉप किया ओडिशा ने। Odisha was the best performer. Assam से कितने डिस्ट्रिक्ट हैं जिन्हें आज़ादी से अंत्योदय तक के लिए सिलेक्ट किया गया था? 90 डे कैंपेन चला था, इसमें हमें 75 डिस्ट्रिक्ट्स जो इंडिया के 99 फ्रीडम फाइटर्स से एसोसिएटेड हैं उनमें हमें डेवलपमेंट करना है। तो असम से 5 डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट हुए थे, आंसर है 5। ये है करीमगंज, करीमगंज से थे लक्ष्मण नायक, सोनितपुर से तिलेश्वरी बरुआ, नागांव से भोगेश्वरी फोकानैनी और गोपीनाथ बोरदोलोई, गोलाघाट से कुशल कौनवर और विश्वनाथ से कनकलता बरुआ। तो ये 5 डिस्ट्रिक्ट हैं इन फ्रीडम फाइटर्स के जिन्हें सेलेक्ट किया गया था आज़ादी से अंत्योदय तक। इसमें इंडिया से 75 डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट किए गए थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ई पंचायत अवार्ड हुए, उसमें कैटेगरी 2 में असम को रखा है, तो असम का क्या रैंक था? असम का कैटेगरी 2 स्टेट्स में सेकंड रैंक आया। कैटेगरी 1 में बड़े राज्य थे, इनमें कर्नाटका ने टॉप किया, और कैटेगरी 2 में छोटे स्टेट्स थे जिनमें त्रिपुरा ने टॉप किया, असम सेकंड नंबर पे था। एक भारत श्रेष्ठ भारत में असम को किसके साथ पेयरिंग हमने की है? एक भारत श्रेष्ठ भारत में असम को राजस्थान के साथ पेयर किया गया है, जिससे म्यूचुअल कल्चरल एक्सचेंज होगा। Language, culture, tradition, music, tourism, cuisine, sports, इन सब में म्यूचुअल एक्सचेंज होगा कल्चर का। तो ये था हमारा complete Assam current affairs January to July. बहुत ही ज़्यादा comprehensive वीडियो था। इनफैक्ट मैंने जितने भी स्टेट्स के करंट अफेयर बनाए हैं कंपाइलेशन, उनमें सबसे लंबा वीडियो असम का ही है। इतना ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिवली मैंने कवर किया है इस वीडियो में, I am sure आपको वो नज़र आएगा, वो क्वालिटी। और अगर आपने ये वीडियो अच्छे से देखा है तो आप कुछ सवाल आपसे पूछता हूं जिनके जवाब आपको नीचे कमेंट्स में देने हैं, ठीक है? आप तैयार हैं इस चैलेंज के लिए? <laughs> ठीक है, तो सबसे पहला क्वेश्चन तो आपको ये बताना है कि कनकलता बरुआ जो फ्रीडम फाइटर हैं वो असम के कौन से डिस्ट्रिक्ट से हैं, क्लियर? दूसरा क्वेश्चन ये है कि जो असम है, आपको ये बताना है कि वहां पर एक फंक्शन हुआ था अभी अभी जिसमें 1971 लिबरेशन वॉर जो हुई थी पाकिस्तान से, उसके 300 वॉर वेटरन्स को सम्मानित किया गया था। वो सम्मानित किसने किया और वो फंक्शन कहाँ पे हुआ था, ठीक है। फिर आपको ये बताना है कि असम में जो चीफ जस्टिस कौन बना है गुवाहाटी हाई कोर्ट का नया, ये बताना है। फिर नामसाई डिक्लेरेशन जो साइन हुआ है वो असम की बॉर्डर डिस्प्यूट सुलझाने के लिए किस स्टेट के साथ साइन हुआ है। और आपको यह भी बताना है कि असम की एक सतरिया डांस की बहुत बड़ी डांसर थी जिनकी डेथ हुई है, उनका नाम क्या था। तो ये क्वेश्चंस आपको कमेंट्स में लिख के बताने हैं। और मैं आपको बता दूं, अगर आप मुझसे डेली करंट अफेयर पढ़ना चाहते हैं, डेली मतलब पूरे 365 दिन साल में डेली डेली करंट अफेयर में पढ़ाता हूं, हिंदी में भी इंग्लिश में भी आप लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। आप छोटी स्क्रीन पर मोबाइल फोन पर भी देख सकते हैं, बड़ी स्क्रीन पर हमारी वेबसाइट पर भी देख सकते हैं।
हाई क्वालिटी एचडी में भी देख सकते हैं। आपको पीडीएफ भी मिलेगा और सब कुछ मिलता है। इसके अलावा बैंकिंग अवेयरनेस के वीडियोस अलग से मिलते हैं, defence current affair, agriculture current affair, पूरा इंडिया का कोई भी exam है अगर आप टॉपर से पूछेंगे उन्होंने current affairs कहाँ से पढ़े थे तो बहुत अच्छा चांस है कि वो मेरा नाम लेंगे। आप रैंडमली पूछ सकते हैं, मेरे रिव्यूज देख सकते हैं। पहले लगभग डेढ़ लाख पेड स्टूडेंट्स हैं मेरे पास जो daily current affair मुझसे पढ़ते हैं। अगर आप मेरा current affair का कोर्स बाय करना चाहते हैं तो इसका प्राइस है सिर्फ 999। अगर आप ये कोड यूज करेंगे, वैसे प्राइस 1500 है, इस वीडियो में कोड आप देख रहे हैं तो आपके लिए सिर्फ 999 पर ईयर, और आपको एक कोड यूज करना है सी ए डबल जी। आप जी जी सी ए कोड भी यूज कर सकते हैं और जब आप कोड अप्लाई करेंगे तो प्राइस आपको सिर्फ 999 पे करना होगा। लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डलवा दिया है, आप मुझसे डेली डिटेल्ड current affair पढ़ सकते हैं। डेली 25 मिनट का वीडियो आता है सिर्फ, उसमें आपको complete current affair every day दिए जाते हैं और स्टेट current affair सबके लिए फ्री रहते हैं। अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो नीचे कमेंट में लिख सकते हैं, मैं पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा। So thank you for watching Assam current affair 2022।